एटी वन नताशा और तनुजा से कृष्ण की मुलाकात। कृष्ण जो डांस स्कूल से सीधा सिंघानिया फैमिली हाउस के लिए निकल पड़ता है, वो वहां जाते हुए कुछ सोचकर प्रियंका को मैसेज भेजता है, मैं फैमिली हाउस जा रहा हूं, मम्मी का मैसेज आया था। और मैसेज करके वो अपना फ़ोन रख देता है। प्रियंका अभी अपने काम में व्यस्त थी, इसलिए वो फ़ोन नहीं देखती। वहीं कृष्ण कुछ ही देर में घर पर पहुंच जाता है। कृष्ण कार से नीचे उतरकर घर के अंदर जाता है, जहां कुछ लोग पहले ही बैठे हुए थे। कृष्ण जब अंदर जाता है तो वो समीक्षा जी को देखता है, जिनके हाथों में खाने का कुछ सामान था। वो कृष्ण को देखकर उसके पास आकर कहती है, कृष्ण बेटा तुम आ गए, कैसे हो तुम? वहीं ये कहकर वो कृष्ण के सर पर हाथ फेरती है। कृष्ण भी झुककर उनके पैर छूता है और कहता है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ मम्मी, आप कैसी हैं? वो मुस्कुराकर उसके गालों को छूते हुए कहती है, खुश रहो बेटा। फिर वो पीछे देखने लगती है। ये देखकर कृष्ण कहता है, क्या हुआ मम्मी, किसी का इंतजार कर रही हो? जिस पर समीक्षा जी कहती है, बेटा वो प्रियंका नहीं आई। जिस पर कृष्ण कहता है, मम्मी वो काम में बिजी है इसलिए नहीं आई। जिस पर वो भी मुस्कुरा कर कहती है, चलो उसे छोड़ो तुम आओ। जिस पर कृष्ण भी हाँ कर उनके साथ चलने लगता है। फिर वो हॉल में आता है जहां दादाजी बैठे हुए थे। उन्हें देखकर कृष्ण उनके पास जाकर उनके पैर छूते हुए कहता है, नमस्ते दादाजी, कैसे हैं आप? जिस पर दादाजी कृष्ण को देखकर कहते हैं, हम बिल्कुल अच्छे और जवान हैं, बिल्कुल हमारे बच्चों की तरह, और तुम बताओ कैसे हो और हमेशा खुश रहो। जिस पर कृष्ण मुस्कुरा कर कहता है, हम तो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आपकी तरफ। जिसे सुनकर दादाजी मुस्कुरा देते हैं। फिर वो कृष्ण को देखकर कहते हैं, और आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? अगर कोई भी बात हो तो हमें ज़रूर बता देना। जिस पर कृष्ण हंसते हुए कहता है, दादाजी हम बिल्कुल ठीक है और कॉलेज भी बहुत अच्छा चल रहा है और वैसे भी प्रियंका है ना। जिस पर दादाजी मुस्कुरा कर कहते हैं, ये तो तुमने सही कहा, भला उसके होते हुए हमें या तुम्हें किस चीज़ की फिक्र। और फिर वो दोनों ऐसे ही बात करने लगती है। वहीं समीक्षा जी भी उन दोनों को नाश्ता और चाय देते हुए कहती है, लगता है दादा और दामाद आज सारी कसर पूरी कर लेंगे। जिस पर कृष्ण बस मुस्कुरा देता है। वहीं वो सब अब आपस में बात कर रहे थे, तभी वहां तनुजा और नताशा भी आते हैं, जिनकी नज़रें पहले दादाजी पर जाती है और वो दोनों दादाजी को देखकर कहती है, नमस्ते दादाजी। जिस पर दादाजी उन्हें देखकर कहते हैं, खुश रहो। फिर वो दोनों भी जाकर पास के सोफे पर बैठ जाती है। वहीं समीक्षा जी उन दोनों को देखकर कहती है, आप दोनों क्या लोगी, क्या कुछ लाओ खाने के लिए? जिस पर तनुजा जूस और नताशा कॉफ़ी की कहती है। वहीं कृष्ण उन्हें हैरानी के साथ देखता है, जिसे देखकर दादाजी कहते हैं, ये प्रियंका के सिबलिंग्स है। जिस पर कृष्ण बस हम हम कहता है। वहीं उन दोनों की नज़रें भी कृष्ण पर जाती है और वो दोनों काफ़ी देर तक कृष्ण को देखते हुए फिर नताशा कहती है, दादाजी ये हैंडसम कौन है, क्या ये कोई बिजनेसमैन है?
जिस पर तनुजा कहती है, अरे नहीं, ये जरूर कोई टीचर है, इतना यंग जो है। वहीं कृष्ण को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे, जिस पर दादाजी उन्हें शांत करते हुए कहते हैं, ज़्यादा दिमाग पर जोर मत दो और वैसे भी तुम्हारे पास ज़्यादा नहीं है और ये तुम्हारे जीजा जी है। जिसे सुनकर वो दोनों एक साथ कहती हैं, क्या जीजा जी आप कहना क्या चाहते हो? जिस पर दादाजी अपनी आंखों में एक अलग सी चमक लेकर कहते हैं, ये प्रियंका का पति है, उसका जीवन साथी, उसका हमसफर। और ये सुनकर नताशा और तनुजा के चेहरे के भाव बदल जाते हैं। उन दोनों के चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा अलग भाव थे, ये हैरानी नहीं थी, कुछ अलग और नया। लेकिन कुछ ही देर में वो अपने चेहरे के भाव बदल कर दादाजी को देखती है, फिर कृष्ण को देख कर कहती है, हमें नहीं पता था कि प्रियंका इतनी जल्दी और ऐसे शादी करेगी। फिर तनुजा दादाजी की तरफ देखकर कहती है, दादाजी आपने तो हमें बताया ही नहीं कि दी शादी कर रही है या कर ली है। जिस पर दादाजी भी मुस्कुरा कर कहते हैं, अब हम क्या कहें, तुम तो जानती हो वो कुछ भी करने से पहले किसी को पता भी नहीं लगने देती, हमें तो खुद बाद में पता चला था शादी के बाद। फिर नताशा कृष्ण को देखकर कहती है, वैसे जीजू आपका नाम क्या है, कुछ बताए अपने बारे में। जिस पर कृष्ण उन्हें देखकर कहता है, आह मेरा नाम कृष्ण है और मैं एक स्टूडेंट हूँ। जिस पर तनुजा कृष्ण को देखकर कहती है, क्या एक स्टूडेंट, भला प्रियंका कैसे एक स्टूडेंट से शादी कर सकती है? जिस पर नताशा उसे शांत करते हुए कहती है, अरे ऐसे क्यों कह रही हो, ये ज़रूरी किसी पावरफुल बिजनेस फैमिली से होंगी है ना। जिस पर कृष्ण उन्हें देखकर धीरे से कहता है, नहीं मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ, मेरा कोई पावरफुल बिजनेस फैमिली नहीं है, मैं एक नॉर्मल पीपल हूँ। और ये सुनकर वो दोनों और भी ज़्यादा हैरान होकर कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता, आप मजाक कर रहे हो, प्रियंका दी एक सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन है, उनके बराबर आज तक हमारी फैमिली में कोई पैदा नहीं हूँ और उन्होंने आप जैसे एक स्टूडेंट से शादी कर ली, ये नहीं हो सकता। वो दोनों ऐसे ही बकवास करती है, जिसे सुनकर कृष्ण को बुरा लगता है। वहीं दादाजी को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, वो उन्हें देखकर कहते हैं, अपनी जबान को संभाल कर चलाओ। और ये कहते हुए उनकी आवाज़ में एक अजीब सी ठंडक थी, जिसे वो दोनों समझ जाती है और चुप हो जाती है। दादाजी उन्हें घूर कर देखते हैं, फिर वो कृष्ण को देखते हैं और उससे कहते हैं, बेटा इनकी बातों पर ज़्यादा ध्यान मत दो, प्रियंका को तुमसे बेहतर इंसान नहीं मिल सकता और वैसे भी ये बिगड़ी हुई शहजादिया है, लेकिन तुम्हारे पास कोई शहजादी नहीं बल्कि एक रियल एम्प्रेस है और प्रियंका को तुम्हारे बैकग्राउंड से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम बुरा मत मानना। जिस पर कृष्ण उन्हें देखकर कहता है, दादाजी आप चिंता मत कीजिए, हम ठीक है और मैं जानता हूँ आप और सब लोग मुझे बहुत प्यार करते हो, इसलिए मैं बिल्कुल भी उदास नहीं हूँ। जिस पर दादाजी कहते हैं, तो फिर ठीक है, चलो इसी बात पर एक बाजी शतरंज की हो जाए और देखते हैं किसमें कितना है दम। जिस पर कृष्ण भी हाँ कहता है और वो दोनों वहां से चले जाते हैं। वहीं समीक्षा, जिन्होंने उन दोनों की बातें सुनी थी, वो एक गहरी सांस लेती है और वापस रसोई में चली जाती है। वहीं कृष्ण दादाजी के साथ चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ प्रियंका, जो अभी तीन घंटे की मीटिंग खत्म करके अपने ऑफिस में आई थी, वो कुर्सी पर बैठ जाती है। उसका सर दर्द कर रहा था।
वो फिर खुद को संभालती है। प्रियंका अपना फ़ोन निकाल कर देखती है जिसमें कृष्ण का मैसेज और कुछ उसके ऑफिस मैसेजेस थे। प्रियंका कृष्ण का मैसेज पढ़ती है जिसे पढ़कर वो चौंक कर कहती है, what the hell, और ये कहकर वो अपनी जगह से खड़ी हो जाती है। वहीं राज जो अभी ऑफिस में आया था ये कहने की उसने अगली मीटिंग अरेंज कर दी है, वो प्रियंका को ऐसे देखकर कुछ कह ही नहीं पता। प्रियंका अपना कोट लेकर जाते हुए कहती है, मेरी सरी मीटिंग पोस्टपोन कर दो। जिस पर राज हाँ कहता है। वही प्रियंका वहां से निकल जाती है। उसके चेहरे पर आज कुछ परेशानी की लकीरें थी जो शायद कुछ लग थी। वो अपने आप में बदबद रही थी और वो वहां से कार में बैठकर सिंघानिया फैमिली हाउस के लिए निकल पड़ती है। प्रियंका काफ़ी रफ्तार से निकलती है। कृष्ण के मैसेज को आए डेढ़ घंटा हो गया था। प्रियंका की कार हवा की गति से चल रही थी। प्रियंका काफ़ी ज़्यादा परेशान लग रही थी। च एटी टू नताशा और तनुजा। प्रियंका को जब पता चला कि कृष्ण घर पर गया है, ये सुनकर प्रियंका काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और ऑफिस से घर के लिए निकल पड़ती है। उसकी कार हवा से बातें कर रही थी। प्रियंका कुछ ही समय में अपने सिंघानिया फैमिली हाउस के सामने थी। वो जल्दी से दरवाजे से अंदर जाती है। प्रियंका काफ़ी तेज गति से चल रही थी जैसे वो हड़बड़ी में आए हो। तभी उसकी मुलाकात एक नौकर से हो जाती है जिसके हाथ में जूस और कॉफ़ी मग था। ये देखकर प्रियंका उस नौकर को रोककर पूछती है, कृष्ण कहाँ है? वो नौकर काफ़ी ज़्यादा यंग था और वो यहाँ दो सालों से काम कर रहा था। वो प्रियंका को अपने सामने देखकर डर जाता है। उसके हाथ कांपने लगते हैं। वो हड़बड़ाते हुए कहता है, वो बॉस, वो सर। वहीं उसे ऐसे देखकर प्रियंका जो पहले से ही सही मूड में नहीं थी वो उस नौकर को घूरते हुए कहती है, क्या जबान पर ताला लगा है या मुंह में दही जमा है, जल्दी बताओ। वो नौकर काफ़ी ज़्यादा डर गया था क्योंकि उसने सुना था कि इस घर में बस दो लोगों को कभी भी नाराज मत करना वरना तुम कहीं भी चले जाओ वो तुम्हारे नहीं छोड़ेंगे, और उनमें से एक इंसान उसके सामने खड़ी थी जिसके वो काफ़ी ज़्यादा डर रहा था। वहीं प्रियंका उस पर दोबारा गुस्सा करती उसे पहले ही वहां मिस्टर शिन आते हैं। ये मिस्टर ली के जुड़वा भाई है, ये दोनों ही यहाँ काम करते हैं। वो प्रियंका के पास आकर पहले उसे ग्रिट करते हैं, फिर काफ़ी आराम से कहते हैं, बॉस सर बड़े मालिक के साथ उनके कमरे में है। और ये कहकर वो अपनी गर्दन हल्की सी झुका लेते हैं। वहीं ये सुनकर प्रियंका सबको नज़रअंदाज करके वहां से चली जाती है। वहीं वो नौकर जिस पर प्रियंका अभी गुस्सा कर रही थी उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और वो डर से कांप रहा था। मिस्टर शिन के लिए ये कोई नई बात नहीं थी। जब भी कोई नया नौकर प्रियंका को देखता था या उससे गलती से बात करता था वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता था, क्योंकि प्रियंका के बारे में काफ़ी ज़्यादा अफवाहें फैली हुई है जिनमें से कुछ सही है और कुछ गलत। मिस्टर शिन उस लड़के को देखकर कहते, तुम ये सब मुझे दो और तुम रसोई में जाकर मैडम की मदद करो और हाँ दोबारा कभी भी बॉस के सामने मत आना। जिस पर वो लड़का हाँ कहकर वहां से चला जाता है।
वहीं दूसरी तरफ प्रियंका दादाजी के कमरे की तरफ जा रही थी, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा घबराई हुई थी। जब वो कमरे के पास पहुंचती है तो उसे अंदर से कृष्ण के हंसने की और दादाजी से बात करने की आवाज़ आती है, जिससे उसे काफ़ी ज़्यादा शांति मिलती है। वो एक गहरी सांस लेती है और खुद को शांत करती है। खुद को शांत करके वो कमरे में जाती है जहां कृष्ण दादाजी के साथ शतरंज खेल रहा था। कृष्ण अपनी ठुड्डी पर हाथ रखकर बैठा हुआ था, जिसे ऐसे देखकर दादाजी कहते हैं, देखो बरखुरदार, तुम तो गए, ये बाजी तो मैं ही जीतूंगा, अब बचा लो खुद को, वैसे दाव पर जो भी है वो मेरा है। जिस पर कृष्ण दादाजी की तरफ देखकर कहता है, वैसे चाल तो अच्छी है, अब आप मजे हुए खिलाड़ी और हम कच्चे खिलाड़ी, अब क्या कर सकते हैं। जिस पर दादाजी हंसते हुए कहते हैं, मैंने तो पहले ही कहा था, आज तक कोई ऐसा पैदा ही नहीं हुआ जो हमें हरा सके। वो दोनों ऐसे ही बात कर रहे थे, तभी प्रियंका आकर उनके पैर छूते हुए कहती है, नमस्ते दादाजी, कैसे हैं आप? जिस पर दादाजी प्रियंका को देखकर, हमेशा खुश रहो और खूब आगे बढ़ो और हम बिल्कुल ठीक है। जिस पर प्रियंका बस मुस्कुरा देती है। वहीं उसकी नज़र कृष्ण पर जाती है जो काफ़ी बुरी शक्ल बनाकर बैठा था। ये देखकर प्रियंका कहती है, अब तुम्हें क्या हुआ, ऐसा चेहरा क्यों बना रखा है? जिस पर दादाजी हंसते हुए कहते हैं, अब कर भी क्या सकता है, आखिर इतनी बुरी तरह से हार जो यहाँ है। ये सुनकर प्रियंका कृष्ण की तरफ देखती है जिसकी शक्ल एक बच्चे के जैसे हो गई थी। ये देखकर प्रियंका फिर उस शतरंज के खेल को देखती है जिसमें कृष्ण हार रहा था। ये देखकर प्रियंका कुछ देर उस खेल को देखकर एक कुर्सी लेकर वहीं बैठ जाती है और एक चाल चल देती है, जो देखकर कृष्ण प्रियंका की तरफ हैरानी से देखता है। वो कुछ कहता उससे पहले प्रियंका कहती है, चलिए दादाजी अब आपकी बारी आए, देखते हैं इस बार कौन जीतता है। फिर वो कृष्ण को देखकर कहती है, तुम ज़्यादा सोचो मत, हारने नहीं दूंगी। और ये कहकर वो मुस्कुरा देती है। वहीं कृष्ण उसे देखकर बस अपनी पलकें झपकाता है, फिर वो खेल को देखने लगता है। दादाजी अपनी चाल चलते हैं, प्रियंका अपनी कृष्ण देख रहा था। खेल और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया है, आखिर में कोई नतीजा नहीं निकलता और गेम टे हो जाता है। ये देखकर कृष्ण कहता है, ये क्या हुआ, गेम टे कैसे हो सकता है? जिस पर प्रियंका कुछ नहीं कहती, बस मुस्कुरा देती है। वहीं दादाजी उसे देखकर मुंह बनाकर कहते हैं, ये हर बार का है, इसलिए मैं इसके साथ नहीं खेलता, हमेशा गेम टे हो जाता है, कोई नतीजा नहीं आता। जिस पर कृष्ण कहता है, क्या हमेशा? जिस पर दादाजी कहते हैं, हाँ, जब से इसे ये खेल समझ में आया है तब से ये यही कर रही है। और ये कहकर वो मुंह बनाते हैं। फिर कृष्ण हंस देता है और वो तीनों ऐसे ही बातें करते हैं। वहीं दूसरी तरफ समीक्षा जब अंदर आती है कॉफ़ी एंड टी, लेकिन वो प्रियंका को देखती है। प्रियंका उन्हें देखकर कहती है, नमस्ते मम्मी, कैसी है आप? जिस पर वो उसे देखकर कहती, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, वैसे तुमने कहा था कि तुम व्यस्त हो, मुझे लगा तुम नहीं आओगी। और ये कहकर वो अपनी आंखें जाती है। वहीं प्रियंका कुछ नहीं कहती और फिर वो कॉफ़ी पीने लगती है। फिर समीक्षा प्रियंका को देखकर कहती है, वैसे अब आ ही गई हो तो क्यों ना तुम अपनी बहनों से भी मिल लो। जिस पर प्रियंका उन्हें देखकर कहती है, मम्मी मुझे दादाजी से कुछ जरूरी काम है इसलिए आई हूँ और मैं उनसे बाद में मिल लूँगी।
जिस पर समीक्षा कुछ नहीं कहती और वहां से जाने लगती है। उन्हें जाता देखकर कृष्ण भी उठकर जाने लगता है। समीक्षा के पीछे ये देखकर प्रियंका उसका हाथ पकड़कर कहती है, अब तुम कहाँ जा रहे हो? जिस पर कृष्ण कहता है, तुम्हें दादाजी से कुछ जरूरी बात करनी थी तो मैंने सोचा कि मैं मम्मी के साथ चला जाता है, तुम और दादाजी बात करो। जिस पर समीक्षा कुछ कहती उससे पहले ही प्रियंका उसका हाथ पकड़कर उसे वापस बैठाते हुए कहती है, यही रहो, कहीं नहीं जा रहे, क्या सारा दिन इधर उधर घूमते रहते हो, कुछ पल शांति से नहीं बैठ सकते। जो सुनकर कृष्ण मुंह बनाकर वहीं बैठ जाता है। वही समीक्षा और दादाजी ये देखकर काफी ज्यादा खुश होता है कि प्रियंका को कृष्ण की चिंता है। कृष्ण वहीं बैठ जाता है और प्रियंका दादाजी से कुछ जरूरी बातें करने लगती है। च एटी थ्री नताशा और तनुजा। कृष्ण प्रियंका और दादाजी के पास बैठा हुआ था और उनकी बातें सुन रहा था। वो काफ़ी ज़्यादा बोर हो रहा था क्योंकि वो दोनों बिजनेस की बातें कर रहे थे और कृष्ण काफ़ी ज़्यादा बोर हो रहा था। वो कुछ सोचकर प्रियंका को देखकर कहता है, प्रियंका मुझे कॉफ़ी चाहिए, मैं लेकर आता हूँ। और ये कहकर वो कृष्ण वहाँ से उठकर जाने लगता है। वहीं प्रियंका जब उसे ऐसे जाते हुए देखती है तो वो उसे रोकने के लिए अपना हाथ बढ़ाती है और कुछ कहने ही वाली थी, लेकिन दादाजी उसे रोक देते हैं और कृष्ण से कहते हैं, ठीक है बेटा तुम जाओ और हाँ प्रियंका के लिए भी कॉफ़ी ले आना। जिस पर कृष्ण मुस्कुरा कर कहता है, जी दादाजी। और ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। वहीं प्रियंका दादाजी की तरफ देखकर कहती है, दादाजी ये क्या है, आपने उसे क्यों जाने दिया, कॉफ़ी यहाँ भी आ सकती थी, उसे जाने की क्या ज़रूरत थी। जिस पर दादाजी मुस्कुरा कर कहते हैं, तुमने सही कहा, कॉफ़ी यहाँ भी आ सकती थी, लेकिन क्या तुमने उसकी शक्ल देखी थी? वो यहाँ बैठे बैठे बोर हो रहा था और वो यहाँ से बस बाहर जाना चाहता था और इसी का मौका ढूंढ रहा था और उसने बहाना बनाया और निकल गया। जिस पर प्रियंका फिर से दरवाजे की तरफ देखती है जहां से कृष्ण अभी गया था। जिस पर दादाजी कहते हैं, ज़्यादा मत सोचो, वो अभी बच्चा है, चलो ये सब छोड़ो और कुछ काम की बात करते हैं। और ये कहकर वो दोनों वहां अपने आने वाले प्रोजेक्ट्स एंड बिजनेस रिलेटेड बातें करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ कृष्ण जो कमरे से निकलकर रसोई की तरफ जा रहा था वो काफ़ी ज़्यादा खुश था और पूरे मज़े से चल रहा था। कृष्ण वहां से रसोई में जाता है जहां उसे मिस्टर शिन और समीक्षा जी मिलते हैं। कृष्ण उन्हें देखकर कहता है, मम्मी आप क्या कर रही है? वहीं समीक्षा कृष्ण को देखकर पहले तो कुछ समझ नहीं पाती, फिर वो कृष्ण से पूछती है, बेटा आप यहाँ रसोई में कुछ चाहिए आपको? जिस पर कृष्ण मुस्कुरा कर कहता है, हाँ मम्मी दो कॉफ़ी कप। जिस पर समीक्षा मुस्कुरा कर कहती है, ठीक है बेटा आप चलो मैं अभी लाती हूँ। जिस पर कृष्ण भी हाँ कहता है और वहां से वापस जाने लगता है। दादाजी का कमरा दूसरी मंजिल पर था। कृष्ण सीढ़ियों से ऊपर जाता है और वो दादाजी के कमरे की तरफ ही जा रहा था। तभी अचानक से एक दरवाज़ा खुलता है और तनुजा बाहर आती है। उसके हाथ में जूस का गिलास था और वो अपने फ़ोन में देख रही थी, इसलिए उसका ध्यान सामने की तरफ नहीं था। वहीं कृष्ण जिसके सामने अचानक से दरवाज़ा खुल जाता है, कृष्ण और तनुजा टकरा जाते हैं, जिससे तनुजा के गिलास का सारा जूस कृष्ण के कपड़ों पर गिर जाता है। कृष्ण ये देखकर जो से कहता है, अब ये क्या है? वहीं तनुजा भी काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है और वो भी जल्दी से कहती है, ओ शेट ये क्या हो गया?
और ये कहकर वो कृष्ण के कपड़ों से जूस को साफ करने लगती है। कृष्ण ने सफ़ेद स्कर्ट पहनी हुई थी जो अब उसके शरीर से चिपक चुकी थी। कृष्ण काफ़ी ज़्यादा हैंडसम था और उसकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। वो मुस्क्यूलर तो नहीं थी, लेकिन फिर भी वो किसी भी लड़की को अपनी तरफ आसानी से आकर्षित कर सकती थी। यही तनुजा के साथ हो रहा था। वो कृष्ण के कपड़ों से जूस हटाते हटाते कब कृष्ण को छूने लगी उसे खुद पता ही नहीं चला। वो कृष्ण की बॉडी को टच कर रही थी। कृष्ण को ये काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहा था, इसलिए वो तनुजा से कहता है, रहने दो, कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा, आप रहने दीजिए। और ये कहकर वो तनुजा का हाथ हटाने लगता है, लेकिन तनुजा कृष्ण को देखकर काफ़ी सेक्सी वॉइस में कहती है, जीजा जी मैंने आपके कपड़े खराब कर दिया, चलिए मैं सही कर देती हूँ सब कुछ जो भी मैंने बिगाड़ा है, और वैसे भी आपने तो सुना ही होगा साली आधी घरवाली, चलिए ना। जिस पर कृष्ण उससे दूर होते हुए कहता है, मैंने कहा था आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं कर लूँगा, और वैसे भी जूसी तो है, आप रहने दीजिए। जिस पर तनुजा कृष्ण के और भी पास आते हुए कहती है, जीजा जी आप तो ऐसे घबरा रहे हैं जैसे मैं कोई पराई हूँ, आप ज़्यादा मत सोचिए, और अगर आप दी की वजह से डर रहे हैं तो ज़्यादा मत सोचिए, मैं उन्हें संभाला लूँगी, वैसे भी मैं आपके लिए इतना तो कर ही सकती हूँ। जिस पर कृष्ण तनुजा से दूर होते हुए कहता है, ये तुम क्या कह रही हो, मुझे नहीं जाना कहीं भी और मैं ठीक हूँ। और ये कहकर कृष्ण वहाँ से जाने लगता है। लेकिन तनुजा उसका हाथ पकड़कर उसके कंधे पर अपनी उंगलियों घुमाते हुए कहती है, जीजा जी मैं जानती हूँ कि मेरी बहन यानी आपकी पत्नी कितनी ज़्यादा अनरोमांटिक है और उसे ना ही प्यार के बारे में पता है और ना ही कृष्ण के काफ़ी ज़्यादा पास आकर उसके कान में रोमांस के बारे में, लेकिन मुझे पता है कि आपकी ज़रूरतें क्या है, अगर आप चाहें तो मैं आप समझ गए मैं क्या कह रही हूँ। वहीं उसकी ऐसी हरकतों से कृष्ण काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। वो मन में कहता है, क्या ये अमीर परिवारों की लड़कियां इतनी बदतमीज और गंदी होती है, कितना लूज कैरेक्टर, शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है, खुलेआम कौन ऐसी बातें करता है और वो भी अपनी ही बहन के पति से। कृष्ण ये सब सोचकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा और परेशान हो रहा था। वो यहाँ से जाने के बारे में सोच ही रहा था कि तभी उसे एक आवाज़ आती है, कृष्ण वहाँ क्या कर रहे हो? जिस पर कृष्ण जब उस तरफ देखता है तो वहाँ प्रियंका थी। प्रियंका को देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। वो बिना कुछ सोचे समझे जल्दी से प्रियंका के पास जाता है। प्रियंका के कान पर फ़ोन था और वो किसी से बात कर रही थी। कृष्ण बिना कुछ सोचे समझे उसे गले लगा लेता है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा डर गया था। वहीं प्रियंका उसकी इस हरकत से काफ़ी ज़्यादा चौंक जाती है, वो कुछ समझ नहीं पाती। वहीं कृष्ण उसे काफ़ी जोर से पकड़ा हुआ था और उसने उसे ऐसे गले लगा रखा था जैसे प्रियंका कहीं भागने वाली थी। प्रियंका की नज़र कृष्ण के पीछे जाती है जहां तनुजा खड़ी थी और वो भी काफ़ी ज़्यादा हैरान थी क्योंकि उसने कभी सोचा भी नहीं था कि कोई प्रियंका को ऐसे गले भी लगा सकता है बिना उसकी मर्जी के। वो कुछ देर वहीं खड़ी रहती है, फिर वहां से चली जाती है। वहीं प्रियंका ने भी कृष्ण की पीठ को थपथपाना शुरू कर दिया था। प्रियंका कृष्ण से पूछती है, क्या हुआ, क्या तुम ठीक हो, कुछ हुआ है क्या? जिस पर कृष्ण धीरे से कहता है, मुझे बस तुम्हारे गले लगाने दो। और ये कहकर वो कुछ देर ऐसे ही रहता है, फिर वो गले लगे हुए ही खुद को शांत करता है और फिर प्रियंका से अलग होता है। प्रियंका उसके गीले कपड़े देखकर कहती है, तुम्हारे कपड़ों को क्या हुआ?
जिस पर कृष्ण कहता है, वो गलती से जूस गिर गया। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, ठीक है कोई बात नहीं, जाकर कपड़े बदल लो, मेरे कमरे में है। जिस पर कृष्ण हाँ कहता है और वहां से जाने लगता है, लेकिन फिर वापस आकर फिर से प्रियंका को गले लगाकर वहां से चला जाता है। वहीं प्रियंका उसकी इस हरकत को देखकर कहती है, पागल कहीं का, और ये कहकर वो मुस्कुरा देती है। वहीं कृष्ण भी वहां से चला जाता है। उसके जाने के बाद प्रियंका की वो मुस्कान गायब हो जाती है और वो तनुजा के कमरे की तरफ देखती है। उसकी आंखों में अचानक से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उस कमरे की तरफ चल पड़ती है। प्रियंका जाकर दरवाज़ा खोलती है जहां तनुजा पहले से ही बैठी हुई थी। प्रियंका को देखकर तनुजा चौंक जाती है, लेकिन वो कुछ कहती उससे पहले ही प्रियंका उसका च एटी फोर प्रियंका का गुस्सा। तनुजा जो कृष्ण के साथ फ्लर्ट कर रही थी वही उसकी ये सब हरकतें प्रियंका देख रही थी और उसे तनुजा पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और वो उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्से से देख रही थी, लेकिन तनुजा को नहीं पता इस बारे में और वो कृष्ण के हाथ साथ फ्लर्ट करती रहती है। वहीं जब पानी सर से ऊपर चला जाता है तब प्रियंका कृष्ण को आवाज़ लगाती है और उसे वहां देखकर तनुजा हैरान रह जाती है और वो वहां से चली जाती है। वहीं प्रियंका कृष्ण को कपड़े बदलने के लिए कहकर वो खुद तनुजा के कमरे में जाती है जहाँ तनुजा काफ़ी आराम से बैठी हुई थी। प्रियंका उसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर जाती है और वो तनुजा को देखती है। प्रियंका तनुजा को देखकर उसके पास जाती है। वहीं प्रियंका को देखकर तनुजा कुछ कहती उससे पहले ही प्रियंका तनुजा के पास जाकर उसका गला पकड़ लेती है और उसे बिस्तर पर फेंककर उसके गले को दबाते हुए कहती है, तुम कभी भी अपनी हरकत से बाज नहीं आओगी। वहीं तनुजा जिसे इन सब से सांस लेने में दिक्कत हो रही थी वो खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। उसको प्रियंका से डर भी लग रहा था क्योंकि इस पूरी फैमिली में बस प्रियंका ही है जिससे सभी लोग डरते हैं। वहीं तनुजा काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रही थी कि वो खुद को प्रियंका से अलग कर सके। प्रियंका को तनुजा पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और वो अभी उसे सबक सिखाने आई थी। प्रियंका तनुजा का गला छोड़ उससे दूर खड़ी हो जाती है और तनुजा अपने आप को संभाल कर बैठ जाती है। वो हौंफने लगती है, उसकी सांसें फूल चुकी थी। वो हौंफते हुए कहती है, प्रियंका तुम ये तुम ये क्या कर रही हो, आखिर मैं तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? जिस पर प्रियंका उसके पास जाती है और तनुजा काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। वो प्रियंका से दूर जाते हुए कहती है, मुझे से दूर रहो, मेरे पास भी मत आओ। जिस पर प्रियंका उसके काफ़ी ज़्यादा पास आकर उसके चेहरे को पकड़कर अपने करीब करके कहती है, तुम जानती हो ना कि मैं कौन हूँ और क्या कर सकती हूँ, फिर भी तुम्हारी इतनी हिम्मत। फिर प्रियंका झटके से उसे छोड़कर उससे दूर होकर एक डेविल स्माइल के साथ कहती है, शुक्र मनाओ कि मेरी फैमिली का रिश्ता है तुम्हारे साथ, वरना तुम सोच भी नहीं सकती कि मैं क्या करती तुम्हारे साथ। जिस पर तनुजा अपने आप को संभाल कर उठकर प्रियंका के पास आकर गुस्से से कहती है, प्रियंका मैं जानती हूँ कि तुम सिंघानिया फैमिली की सक्सेसर हो, इसका मतलब ये नहीं कि तुम कुछ भी कर सकती हो। तुम भूलो मत कि मैं भी इसी फैमिली से हूँ और अगर तुम मेरे साथ ऐसा बर्ताव करोगी तो मैं चुप नहीं रहूंगी। जिस पर प्रियंका उसे गुस्से से देख काफ़ी ज़्यादा शांति से कहती है, ओह ऐसा क्या, वहीं प्रियंका के इस तरह बदलते तेवर और उसके इस बदले भाव से तनुजा का शरीर कांपने लगता है, क्योंकि वो समझ गई थी कि अब प्रियंका काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गई है और अब उसकी खैर नहीं। वो भी जानती है कि अगर प्रियंका अपनी पे आ गई और वो ज़्यादा गुस्सा हो गई तो वो उसकी फैमिली को इतना ज़्यादा मजबूर कर देगी कि वो खुद तनुजा को अपने ही हाथों से मार दे। वो प्रियंका को किसी भी कीमत पर इस तरह से नाराज़ नहीं कर सकती थी। फिर तनुजा खुद को संभाल कर कहती है, प्रियंका आखिर बात क्या है, तुम ऐसे बर्ताव क्यों कर रही हो? जिस पर प्रियंका उसकी बात सुनकर कुछ नहीं कहती और बस वो कोल्डली हंसने लगती है। अब उसकी आवाज़ और उसके स्वभाव में सब कुछ बदल चुका था, वो कोई और ही बन गई थी। तनुजा ये सब देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाती है, उसकी हालत डर से खराब हो रही थी। पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, आखिर बात क्या है, यही पूछा ना तुमने, तो चलो बताती हूँ। और ये कहकर वो उसके पास आकर उसका गला फिर से पकड़कर एक दीवार के पास लगा देती है। वहीं तनुजा अपने हाथ पैर मारने लगती है ताकि वो खुद को छुड़ा सकते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। वो प्रियंका से कहती है, छोड़ो मुझे, प्लीज़ छोड़ दो, मैं तुम्हारी बहन बहन हूँ, छोड़ दो मुझे। जिस पर प्रियंका उसके पास आकर अपनी कोल्ड एंड इमोशनलेस ईयर्स से उसे देखकर कहती है, क्या कहा, छोड़ दूँ, डर लग रहा है। जिस पर तनुजा कहती है, प्लीज़ छोड़ दो। जिस पर प्रियंका उसे गले को और भी ज़्यादा दबाते हुए कहती है, आखिर ये डर तब कहाँ गया था जब तुम मेरे पति के साथ फ्लर्ट कर रही थी, मेरे पति को अपनी तरफ रिझाने की कोशिश कर रही थी, उसके करीब जाने की कोशिश कर रही थी, आखिर तब याद क्यों नहीं आया कि तुम मेरी बहन हो जब अपनी ही बहन के पति के साथ खुलेआम फ्लर्ट कर रही थी, मेरी जगह लेने की कोशिश कर रही थी, आखिर तब ये डर कहाँ था, आखिर तब ये बहन का रिश्ता क्या था। फिर वो उसे छोड़ देती है, जिससे तनुजा जमीन पर गिरे जाती है और हौंफने लगती है। कमरे कुछ दीवार साउंड प्रूफ है, अंदर की आवाज़ बाहर नहीं जा सकती थी, इसलिए कोई भी उन्हें नहीं सुन सकता था। तनुजा इस समय जमीन पर गिरे हुए साफ और खास रही थी, उसका पूरा चेहरा लाल हो चुका था। प्रियंका उसे देखकर कहती है, इसे मेरी पहली और आखिरी चेतावनी समझना, अगर दोबारा तुम कृष्ण के आसपास भी नजर आई तो तुम्हारी बॉडी भी किसी को नहीं मिलेगी। और मेरी इस बात को अगर तुम मजाक समझ रही हो और अगर तुम ये लग रहा है कि हम एक ही परिवार से हैं इसलिए मैं तुम्हारे कुछ नहीं करूंगी, तो इस बात को दिमाग से निकाल देना, क्योंकि अगर तुम मुझे कृष्ण के आसपास दिखी तो तुम्हारी ये गलतफहमी अपने आप दूर हो जाएगी। तनुजा के गले पर प्रियंका की उंगलियां छप चुकी थी, इससे पता चल रहा था कि प्रियंका ने कितनी ज़्यादा ताकत का इस्तेमाल किया है। लेकिन प्रियंका वहां से जाती उससे पहले ही कमरे में नताशा आती है और तनुजा की ये हालत देखकर वो प्रियंका की तरफ देखती है। फिर वो तनुजा को संभाल कर प्रियंका की तरफ देखकर काफ़ी ज़्यादा गुस्से से कहती है, ये तुमने अच्छा नहीं किया, इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। जिस पर प्रियंका उसको नज़रअंदाज करके वहां से जाने लगती है। लेकिन फिर नताशा कहती है, शायद तुम भूल रही हो कि मैं क्या कर सकती हूँ। जिस पर प्रियंका की मुट्ठी काफ़ी ज़्यादा कह जाती है और वो मुड़कर नताशा के पास आती है और वो नताशा को काफ़ी ज़्यादा गुस्से से देख रही थी। वहीं नताशा भी प्रियंका उसे देखकर कहती है, अपना मुंह बंद रखो। जिस पर नताशा उसे देखकर कहती है, तुम्हें क्या लगता है ये सब करके तुम हमें डरा सकती हो? प्रियंका तुम भूलो मत कि मैं क्या क्या कर सकती हूँ।
और वो ये सब बिना किसी डर के कह रही थी, उसकी नीली आंखों में कोई डर नहीं था। प्रियंका उसके पास आकर उसका गला पकड़कर उसे अपने पास खींचकर उसके गले पर दबाव डालकर कहती है, किसी और की पहचान छीनने वाली और किसी और की जिंदगी जीने वाली मुझे डरा रही है नताशा यदुवंशी। वहीं ये सुनकर नताशा काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है और घबराते हुए कहती है, आखिरकार तुम कहना क्या चाहती हो? जिस पर प्रियंका उसके गले को छोड़कर कहती है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना ही कि अगर खुद के दामन पर दाग हो तो दूसरों पर कीचड़ नहीं उछालते, और रही बात डराने की तो वो तुम मुझे से ज़्यादा अच्छे से जानती हो कि कौन क्या है और कौन किससे कितना ज़्यादा डरता है। वैसे भी मुझे तुमसे लड़ने में कोई दिलचस्पी नहीं, बस अपनी इस दोस्त को कह देना कि मेरे पति से दूर रहे, वरना जो होगा इसकी जिम्मेदार ये खुद होगी। और ये कहकर प्रियंका बिना पीछे मुड़े वहां से चली जाती है। वहीं अब जा तनुजा और नताशा चैन की सांस लेती है। तनुजा नताशा से कहती है, ये तो पहले से ज़्यादा खतरनाक हो गई है और अब क्या होगा? जिस पर नताशा उसे देखकर कहती है, तुम इस बारे में ज़्यादा मत सोचो और बस अपना काम करो जो करने आए हो, और हाँ अब थोड़ा संभल कर, क्यों अब हमें प्रियंका से बचना है। और ये कहकर दोनों जाकर बिस्तर पर लेट जाती है। वहीं प्रियंका वहां से सीधा अपने कमरे में जाती है। जब पिचासी वो दोनों कहाँ है? प्रियंका तनुजा के रूम से निकलकर अपने कमरे में जाती है जहां कृष्ण पहले से ही मौजूद था। वो अपने कपड़े बदलने के लिए बाथरूम में था। प्रियंका जब कमरे में जाती है तो उसे बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी और ये सुनकर वो वही बिस्तर पर बैठ जाती है। प्रियंका अपनी आंखें बंद करती है और बिस्तर पर लेट जाती है। उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, इसलिए वो पहले खुद को शांत करती है और वो अपनी आंखें बंद करके लेट जाती है। कुछ देर तक वो ऐसे ही रहती है, फिर वो अपनी आंखें खोलती है क्योंकि पानी की आवाज़ बंद हो गई थी। इसका मतलब कृष्ण नहा चुका था। वहीं कृष्ण के कपड़े बाहर ही थे और वो कमरे में अकेला था, इसलिए उसने सोचा कि वो बाहर आकर कपड़े पहन लेगा। कृष्ण बाथरूम से बाहर आता है। प्रियंका जिसने अभी आंखें खोली थी वो छत को देख रही थी। फिर वो धीरे से अपनी नज़र बाथरूम के दरवाजे की तरफ करती है जहां कृष्ण बाहर आ रहा था। उसने अपनी कमर पर टावल लपेट रखा था और वो काफ़ी ज़्यादा ढीला था, जैसे अभी खुल जाएगा। कृष्ण ने उस टावल के अलावा कुछ भी नहीं पहना था और वो कमरे में आता है। उसके बालों से पानी तैरते हुए उसके शरीर पर गिर रहा था। कृष्ण के कुछ बाल उसकी आंखों के ऊपर भी आ रहे थे जिनसे पानी टपक रहा था। प्रियंका जब ये सब देखती है तो उसकी धड़क काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। वहीं कृष्ण की नज़र प्रियंका पर नहीं जाती, वो वहां से सीधा आईने के सामने जाता है और अपने बालों को सुखाने लगता है। कृष्ण काफ़ी ज़्यादा हैंडसम एंड हॉट लग रहा था। वहीं प्रियंका उसे ऐसे देखकर सांस लेना ही भूल गई थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि क्या ये उसी का पति है। प्रियंका कृष्ण को बिना पल के झपकाए देख रही थी। वहीं कृष्ण अपने आप में ही मगन था, उसे किसी भी बात की कोई चिंता नहीं थी। वो जब ये सब कर रहा था वहीं प्रियंका को अब गर्मी लगने लगी थी। एक्ट में भी अब उसे पसीने आ रहे थे।
वो कृष्ण को ऐसे देखकर पहले खुद को होश में लाती है क्योंकि वो अब अपने आप को ही भूल रही थी। फिर वो अपनी नज़रें दूसरी तरफ घुमाती है, खांसने की एक्टिंग करती है। वहीं कृष्ण जब आवाज़ सुनता है तो वो आईने से ही देखता है, तब उसकी नज़र प्रियंका पर जाती है जो दूसरी तरफ चेहरा करके बैठी हुई थी। ये देखकर कृष्ण हैरान रह जाता है। पहले तो उसे कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या करे, वो इधर उधर देखने लगता है, लेकिन फिर वो जब अपने कपड़े देखता है तो उन्हें लेकर बाथरूम में भाग जाता है। वहीं प्रियंका उसकी इस हरकत को देखकर मुस्कुरा देती है और वो मन में कहती है, पागल। फिर वो वापस बिस्तर पर लेट जाती है और अपनी आंखें बंद कर लेती है और एक गहरी सोच में डूबा जाती है। वो बहुत कुछ सोच रही थी। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुलता है और कृष्ण बाहर आता है। वो अब तैयार था। प्रियंका उसे देखकर कहती है, मुझे तुमसे कुछ बता करनी है। जिस पर कृष्ण हाँ कहता है और वो प्रियंका के पास जाकर बैठ जाता है। प्रियंका उसे देखकर कहती है, क्या तुम ठीक हो? मेरा मतलब जब तुम भागकर आए और वो। जिस पर कृष्ण कहता है, मैं ठीक हूँ, वो जूस का गिलास गिर गया था और मैं काफ़ी ज़्यादा डर गया था। वहीं प्रियंका कृष्ण का झूठ सुनकर उसकी तरफ देखकर काफ़ी सीरियस होकर कहती है, तुम झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं जानती हूँ कि तनुजा ने तुम्हारे साथ कैसा बर्ताव किया है। जिसे सुनकर कृष्ण उसकी तरफ हैरानी के साथ देखता है। प्रियंका फिर कहती है, कृष्ण मुझे नहीं पता कि तुम हमारे रिश्ते को क्या समझते हो, लेकिन मैं हमेशा तुम्हें खुश और सुरक्षित चाहती हूँ। अगर तुम्हें कभी भी कोई भी परेशान हो, किसी से भी हो, चाहे वो परिवार का हो या बाहर का, तुम कभी भी मुझे बता सकते हो। मैं कभी तुम्हें जुजे नहीं करूँगी, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी। तुम सिर्फ कृष्ण नहीं हो, तुम अब मेरे पति हो। फिर प्रियंका उसके हाथ को अपने हाथ में लेकर कहती है, मुझे नहीं पता कि तुम क्या सोचते हो मेरे बारे में, शायद सब लोगों की तरह तुमने भी मेरे बारे में बहुत सी अफवाहें सुनी होगी, शायद तुम भी मुझे सबकी तरफ ही समझते हो, लेकिन अगर तुम्हें कभी भी ऐसा लगे कि ये गलत है, तुम्हें साथ गलत हो रहा है और ये नहीं होना चाहिए, या कोई तुम्हें परेशान करे, तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे, जो भी गलत करे, तुम मुझे बिना किसी झिझक के बता सकते हो। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि उन्हें सज़ा ज़रूर मिलेगी। और ये कहते समय प्रियंका की आंखों में एक अलग सी चमक थी और वो कृष्ण को खुद पर भरोसा दिलाने की कोशिश कर रही थी। फिर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो, मैं कभी तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। जिस पर कृष्ण उसके हाथ को अच्छे से पकड़ते हुए कहता है, मुझे पता है तुम हमेशा मेरे साथ हो और चाहे सब लोग मेरे खिलाफ चले जाएं, लेकिन तुम हमेशा मेरे साथ हो और मैं किसी की भी बातों पर भरोसा नहीं करता। मुझे नहीं पता कि लोग तुम्हें बारे में क्या कहते हैं और क्या सोचते हैं, लेकिन अगर कोई मुझे से पूछे तो मेरी नज़रों में और मेरे लिए तुम एक अच्छी, समझदार, अपनी घर जिम्मेदारी को अच्छे से निभाते वाली, मेरा बहुत अच्छे से ख्याल रखने वाली, हर मुसीबत में मेरे साथ खड़ी रहने वाली, मेरी हर परेशान का हल और सबसे ज़्यादा काइंड हार्टेड लड़की हो। मैं आज तक जितनी भी लड़कियों से मिला हुआ तुम सबसे बेहतर हो और तुम बहुत ज़्यादा अच्छी हो। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग तुम्हें बारे में क्या कहते हैं, क्योंकि मेरे लिए तुम दुनिया का सबसे kind hearted, sweet, cut, caring, lovely person हो।
और ये कहकर कृष्ण मुस्कुरा देता है। वही प्रियंका हैरान थी क्योंकि शायद उसने ये शब्द अपने लिए कभी भी नहीं सुने थे। वो सबके लिए एक ruthless, cold blooded, cruel, crazy, heartless, cold heart, emotionless, devil, demon, monster जैसे नामों से, ऐसे शब्दों से उसकी तारीफ होती थी। आज पहली बार किसी ने उसके बारे में ये सब कहा था। प्रियंका बस कृष्ण को देख रही थी। वहीं कृष्ण फिर उसे देखकर कहता है, और रही बात मदद की तो तुम हमेशा मेरी मदद करती हो और अगर कभी मुझे कुछ भी गलत लगा या मुझे लगा कि कोई मुझे परेशान कर रहा है तो मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा। फिर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तो तुमने मुझे तनुजा के बारे में क्यों नहीं बताया? जिस पर कृष्ण अपनी नजरें झुका कर कहता है, क्योंकि मुझे लगा कि वो तुम्हारी बहन है और तुम दोनों। जिस पर प्रियंका उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर काफ़ी प्यार से कहती है, हाँ मैं मानती हूँ कि वो मेरी बहन है, लेकिन मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी और सबसे आगे तुम हो और मैंने कहा ना चाहे कोई भी हो, घर का या बाहर का, किसी को हक नहीं है तुम्हारे परेशान करने का, तुम्हें दुखी करने का। जिस पर कृष्ण मुस्करा कर कहता है, ठीक है, अब से अलग कुछ भी होगा तो मैं तुम्हें ज़रूर बताऊंगा। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, पक्का। जिस पर कृष्ण भी कहता है, हाँ पक्का। फिर वो दोनों ही मुस्कुरा देते हैं। वहीं दूसरी तरफ सब लोग नीचे हॉल में बैठे हुए थे। तनुजा और नताशा भी आ गई थी। वहीं जब सब ने तनुजा के गले पर निशाना देखे तब समीक्षा जी ने वहां, बेटा ये क्या हुआ तुम्हें गले को? जिस पर तनुजा जल्दी से कहती है, वो आंटी मैंने शायद काफ़ी ज़्यादा टाइट नेकलेस पहन लिया जिससे ये हो गया। जिस पर समीक्षा जी कहती है, बेटा ध्यान रखा करो और नेकलेस थोड़े ढीले पहना करो। फिर उनकी नज़र नताशा पर जाती है जिसके गले पर भी निशाना था। उसे देखकर समीक्षा जी कहती है, क्या तुमने भी टाइट नेकलेस पहन लिया था? जिस पर नताशा कहती है, हाँ आंटी, हमने एक ही जगह से एक जैसे लिए थे इसलिए दोनों की ही गर्दन पर निशाना पड़ गए। फिर वो सब आपस में ऐसे ही बातें करने लगते हैं। फिर दादाजी पूछते हैं, वो दोनों कहाँ है? जिस पर समीक्षा जी सीढ़ियों की तरफ देखकर कहती हैं, वो दोनों वहाँ हैं। जिस पर दादाजी उस तरफ देखते हैं और दोनों को साथ में आता देखकर मुस्कुरा देते हैं। च एटी सिक्स मुझे डर लग रहा है। प्रियंका और कृष्ण दोनों सीढ़ियों से नीचे आ रहे थे। वहीं सब लोग नीचे हॉल में बैठे हुए थे। वो दोनों साथ में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। वहीं नताशा प्रियंका को काफ़ी ज़्यादा गुस्से से देख रही थी और तनुजा की आंखों में प्रियंका को देखकर डर था। कृष्ण जो पहले तनुजा की हरकत से उसके सामने अजीब महसूस कर रहा था, प्रियंका की बातों और उसके पास होने के एहसास से अब बिल्कुल ठीक था। वो दोनों काफ़ी आराम से आकर सबसे पास बैठ गए। दादाजी ने जब उन दोनों को देख तो वो उन्हें छेड़ते हुए बोले, अरे वाह क्या बात है, दोनों साथ में। जिस पर प्रियंका उन्हें देखकर कहती है, आप कहना क्या चाहते हो? जिस पर दादाजी अपनी बात को पूरा करते हुए कहते हैं, यही कि दोनों साथ में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हो, क्या जोड़ी बनाई है मैंने। जिस पर समीक्षा मुस्कुरा कर कहती है, हाँ ये तो आपने बिल्कुल सही कहा, क्या जोड़ी बनाई है आपने पापा जी। फिर वो सब आपस में हंसी मजाक करने लगे। वहीं कृष्ण भी अब सबके साथ बात कर रहा था।
दूसरी तरफ तनुजा की नज़रें झुकी हुई थी, वो तो कृष्ण की तरफ देख ही नहीं रही थी। वो बाकी सबसे बात कर रही थी लेकिन उसकी नज़र कृष्ण से ऐसे दूर हो रही थी जैसे वो हो ही ना। वो सब साथ में खाना खाते हैं, फिर प्रियंका और कृष्ण वहां से चले जाते हैं क्योंकि अब रात हो चुकी थी। दादाजी चाहते थे कि वो दोनों यहीं रुक जाए, लेकिन तनुजा और नताशा के यहाँ होने की वजह से वो कुछ नहीं कहते और उन्हें सुरक्षित जाने के लिए कहते हैं। दोनों कार में बैठकर घर के लिए निकल जाते हैं। प्रियंका अपने फ़ोन में कल का उसका शेड्यूल चेक कर रही थी, वहीं कृष्ण खिड़की से बाहर चल रही चहल पहल को देख रहा था। उसे अब अपनी इस जिंदगी की आदत हो गई थी यूं अमीरों की तरफ रहने की। वहीं प्रियंका के पूरे परिवार को देखकर कृष्ण को अब अपने परिवार की याद आ रही थी। उसे अपनी मम्मी पापा बहन सब की याद आ रही थी। वो उनसे मिलना चाहता था, वो उन्हें अपनी इस जिंदगी के बारे में बताना चाहता था, वो उन्हें अब सबसे मिलाना चाहता था। कृष्ण उड़कर प्रियंका की तरफ देखता है, उससे याद आता है कि प्रियंका कैसे उससे बातें कर रही थी, वो कितने प्यार से उसे समझा रही थी। इसी तरह उसकी मम्मी उसकी बहन उसे समझाते हैं। उसे याद आता है प्रियंका हर समय उसकी मदद करती है, चाहे वो किसी भी परेशान में क्यों ना फंसा हो। वो एकटक बस उसे ही देख रहा था। वहीं प्रियंका अपने काम में बिजी थी, उसका ध्यान कृष्ण की तरफ नहीं था, लेकिन फिर भी उसे पता था कि वो जरूर उसे ही देख रहा है। वहीं कृष्ण अब खुद से कहता है, एक ना एक दिन ये सच्चाई सबके सामने आएगी और मैं भला कब तक सबसे ये सब कुछ छिपा पाऊंगा। फिर उसे याद आता है कैसे उसके मामा उसके लिए नए नए रिश्ते लाते हैं और अगर कभी गलती से उसकी मम्मी पापा ने किसी को हाँ कह दिया तो बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो जाएगी। वो काफ़ी कुछ सोच रहा था। कृष्ण इन सब में बस एक टक प्रियंका को घूर रहा था। वो अब इस बात से परेशान हो रहा था। प्रियंका उसे भी महसूस होता है कि कृष्ण उसे घूर रहा है। वो कृष्ण की तरफ देखती है जिसके चेहरे पर साफ साफ परेशान दिख रही थी, जैसे वो किसी बात से परेशान हो या कोई बात बार बार उसे परेशान कर रही हो। प्रियंका कृष्ण को देखती है और वो कुछ कहती तभी ड्राइवर कहता है, बॉस हम पहुंच जाए। जिस पर प्रियंका कृष्ण का हाथ हिलाकर कहती है, हम पहुंच गए। जिस पर कृष्ण होश में वापस आकर कार से नीचे उतरकर घर के अंदर चला जाता है। उसे तो ये भी पता नहीं चलता कि प्रियंका उसके पीछे नहीं है। प्रियंका सब कृष्ण को जाते हुए देख रही थी। वो बिना कुछ कहे बस कृष्ण के पीछे जाती है। वो चाहती थी कि कृष्ण खुद उससे बात करे, इसलिए वो उससे कुछ भी नहीं कहती। प्रियंका अपने कमरे में जाती है और कुछ फाइल लेकर स्टडी रूम में चली जाती है। कृष्ण जाकर बिस्तर पर बैठ जाता है। वो काफ़ी कुछ सोच रहा था, तभी उसका फ़ोन बजने लगता है। जब वो देखता है तो ये उसके पापा का था। कृष्ण फ़ोन उठाकर कहता है, हेलो पापा। जिस पर उसके पापा दूसरी तरफ से कहते हैं, हेलो बेटा कैसे हो तुम? जिस पर कृष्ण भी बड़े ही आराम से कहता है, मैं अच्छा हूँ, आप सब कैसे हैं? जिस पर उसके पापा कहते हैं, हम बिल्कुल ठीक है बेटा, वो तुमसे कुछ बात कहनी थी। जिस पर कृष्ण परेशान होकर कहता है, क्या हुआ पापा, कोई बात है क्या? क्या सब कुछ ठीक है? घर पर सब ठीक है ना, कहीं कुछ हुआ तो नहीं?
जिस पर उसके पापा उसे शांत करते हुए कहते हैं, सब कुछ ठीक है, बस तुम्हारी मम्मी और बहन कह रही थी कि वो तुमसे मिलना चाहती थी, तुम भी काफ़ी समय से घर नहीं आए हो। जिस पर कृष्ण जल्दी से कहता है, ठीक है पापा, मैं कल ही आ जाता हूँ, वैसे भी मुझे भी आप सबकी याद आ रही थी। जिस पर उसके पापा कहते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारी मम्मी और तुम्हारी बहन, तुम्हारे मामा जो वहीं शहर में काम करते हैं उनके साथ कर सुबह आ जाएंगे, बस हम तुम्हारे बताना चाहते थे, तुम हमें तुम्हारा पता दे दो, हम तुमसे मिलने आ जाएंगे, सब लोग तुम्हें बहुत याद कर रहे थे। जिस पर कृष्ण हैरान होकर उसी हैरानी में कहता है, क्या पापा आप सब यहाँ आ रहे हैं और वो भी कर सुबह? जिस पर उसके पापा कहते हैं, हाँ हम सब तुमसे मिलने कल आ जाएंगे, सुबह पाँच बजे तक तुम हमें लेने के लिए आ जाना, ठीक है। और ये कहकर उसके पापा फ़ोन काट देते हैं। वहीं कृष्ण काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। वो बिना कुछ सोचे समझे सीधा प्रियंका के पास जाता है, क्योंकि अब उसकी हर परेशान का बस एक हल बन गया था और वो थी प्रियंका। उसे जब कोई दिक्कत होती वो प्रियंका के पास जाता, तो आज भी उसका दिमाग उसे वही उसके पैरों की मदद से लेकर जाता है। कृष्ण बिना दरवाज़ा खटखटाए अंदर जाता है। वहीं प्रियंका एक ऑनलाइन मीटिंग अटेंड कर रही थी। कृष्ण वहां जाकर कहता है, प्रियंका दिक्कत हो गई, प्रियंका कहाँ हो तुम? और ये कहते हुए वो प्रियंका की टेबल के पास जाकर उसकी चेयर को अपनी तरफ घुमाता है। वही प्रियंका जो अभी अपनी मीटिंग अटेंड कर रही थी वो कृष्ण को वहीं रुकने का इशारा करती है, लेकिन कृष्ण तो मानो सब कुछ भूल गया था। प्रियंका एक्सक्यूज करके लैपटॉप बंद कर देती है और कृष्ण की तरफ काफ़ी ज़्यादा गुस्से से देखती है, लेकिन जब वो कृष्ण का परेशान चेहरा और उसकी हालत देखती है तो वो कंफ्यूज हो जाती है। कृष्ण ने बस एक स्लीपर पहना हुआ था, उसके बाल बिखरे हुए थे, वो काफ़ी ज़्यादा हड़बड़ा रहा था। प्रियंका उसे देखकर कुछ कहती उससे पहले कृष्ण कहना शुरू करता है, वो मम्मी पापा, वो सुबह मम्मी पापा, पापा फोन, वो आ रहे हैं, मैं क्या करूँ, कुछ करो, वो कल लेने जाना है, सुबह मामा जी साथ आ रहे हैं, मम्मी पापा कुछ करो, मैं तो गया, मम्मी पापा। वहीं उसकी बात प्रियंका को समझ में नहीं आ रही थी, वो कोई भी शब्द अच्छे से नहीं कह रहा था। प्रियंका उसकी ये हालत देखकर उसे पकड़कर पहले सोफे पर बैठाती है, लेकिन कृष्ण अब भी कह रहा था। प्रियंका उसे पानी का गिलास देकर कहती है, शांत हो जाओ, पहले पानी पियो और खुद को शांत करो। फिर वो कृष्ण को पानी पिलाती है, फिर कहती है, अब बताओ हुआ क्या है, कहाँ बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है? जिस पर कृष्ण गहरी सांसें लेकर खुद को शांत करके कहता है, वो पापा का फोन आया था घर से, मेरे पापा का। फिर वो गहरी सांस लेकर खुद को शांत करता है, जिस पर प्रियंका कहती है, और उन्होंने क्या कहा? जिस पर कृष्ण उसे देखकर कहता है, वो सब लोग कल आ रहे हैं। जिस पर प्रियंका काफ़ी ज़्यादा आराम से कहता है, तो फिर इसमें इतना घबराने की क्या बात है? जिस पर कृष्ण उसे देखकर कहता है, वो सब लोग कल मुझे से मिलने यहाँ शहर आ रहे हैं और वो भी कर सुबह सुबह, और मुझे उन्हें लेने जाना है। जिस पर प्रियंका कहती है, तो इसमें क्या परेशान हो, वो आ जाएंगे, मैं कार भेज दूंगी उन्हें लेने के लिए।
जिस पर कृष्ण कहता है, अच्छा तो तुम कार भेज दोगी ताकि उन्हें पता चल जाए कि मैं यहाँ तुम्हारे साथ रहता हूँ। फिर वो प्रियंका की तरफ देखता है जिसके चेहरे पर कंफ्यूज एक्सप्रेशन थे। तब कृष्ण को याद आता है कि उसने तो प्रियंका कभी ये बताया ही नहीं कि उसके परिवार वाले प्रियंका के बारे में नहीं जानते, इसलिए वो खुद को शांत करके कहता है, प्रियंका मेरे परिवार को मेरी और तुम्हारी शादी के बारे में कुछ नहीं पता और मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया। जिस पर प्रियंका उसे देखती है लेकिन उसके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं थे और ये देखकर कृष्ण उसे समझाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं कर पाता। च सतासी कृष्ण के मम्मी पापा। कृष्ण जब प्रियंका को ये बताता है कि उसके घर पर किसी को भी उसकी शादी के बारे में नहीं पता, जिस पर प्रियंका उसे बिना किसी भाव के देखती है, उसके चेहरे के ऐसे भाव देखकर कृष्ण उसे समझाने लगता है। कुछ देर तक कृष्ण उसे समझाता है कि वो अपने परिवार को उसकी शादी के बारे में क्यों नहीं बता पाया। वो कहता है, प्रियंका मैं सबको बताना चाहता था लेकिन तुम भी जानती हो जब मम्मी पापा का एक्सीडेंट हुआ था उस समय उनकी हालत नाजुक थी, वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर थे शरीर से भी और मन से भी। अगर मैं उन्हें बताता तो उनकी हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती, इसलिए मैं कुछ नहीं कह पाया। फिर राज ने भी उनके सामने ये कह दिया कि मैं उसकी कंपनी मतलब तुम्हारी कंपनी में काम करूंगा ताकि पैसे वापस दे सकूं जो इलाज में लगे हैं, और इसी के चलते मैं कुछ कह ही नहीं पाया। मैं डर गया था, अगर बताता कि मैंने बिना बताए और किस हालत में शादी की वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाते, वो खुद को अपराधी मानते, तुम समझ रही हो। वहीं उसकी पूरी बात सुनकर प्रियंका एक गहरी सांस लेती है और फिर कृष्ण की तरफ देखकर कहती है, तो तुम्हारे घर पर किसी को भी हमारी शादी के बारे में नहीं पता? जिस पर कृष्ण हाँ में सर हिलाता है। फिर प्रियंका उसे देखकर कहती है, मैं तुम पर दबाव नहीं डालना चाहती, लेकिन फिर भी तुम कब तक उनसे ये बात छुपाओगे? कभी ना कभी ये सच सबके सामने आएगा, तब तुम क्या करोगे? जिस पर कृष्ण कुछ देर तक उसे देखकर फिर कहता है, देखो मैं सही समय और सही माहौल देखकर बता दूंगा, लेकिन अभी मैं नहीं बता सकता। साथ में मामा जी आ रहे हैं और वो हमारे परिवार को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ते, इसलिए अगर ये बात उनके सामने आई तो वो इसका बखेड़ा खड़ा कर देंगे। फिर कृष्ण एक गहरी सांस लेकर कहता है, और तुम्हें पता है मामा जी के गांव में एक लड़का शहर गया था मेरी तरफ और वो अपने साथ एक वाइफ लेकर लौटा। इस बात का सारा किस्सा मेरे घर पर सुनाकर वो मेरे मम्मी पापा के दिमाग में ये बात डालना चाहते थे कि मैं भी गलत रास्ते पर चल सकता हूँ, मैं भी बिगाड़ा सकता हूँ, और वो अपने किसी रिश्तेदार की लड़की से मेरी शादी करना चाहते थे और ताकि मैं कहीं और ना जा सकूँ वो मुझे बांधना चाहते थे। जिस पर प्रियंका उसे देखकर काफ़ी शांति से एक मुस्कान के साथ कहती है, वैसे उनकी ये मेहनत बेकार है, तुम तो पहले से ही बंधे हुए हो और किसी की क्या जरूरत। जिसे सुनकर कृष्ण उसे देखकर कहता है, मेरी पूरी बात में तुमने बस ये बात सुनी। प्रियंका उसकी बात को नज़रअंदाज करके कहती है, मैं तुम्हारी बात समझ गई, अब तुम मुझे ये बताओ कि तुम मुझसे क्या चाहते हो।
जिस पर कृष्ण उसे देखकर अच्छे से सोफे पर बैठकर कहता है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस एक छोटा सा दो या तीन कमरों का फ्लैट चाहिए जहां मैं उन्हें लेकर जा सकूं। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, फ्लैट की क्या ज़रूरत, अगर तुम चाहो तो उन्हें मेरे नए फार्म हाउस पर लेकर जा सकते हो। वहीं कृष्ण जो इतना समय प्रियंका के साथ रहकर वो उसे अब समझने लगा था, उसे पता था प्रियंका की सिंपल और सबसे सस्ती चीज़ भी लाख से शुरू होती है। वहीं कृष्ण उसकी बात सुनकर उसे देखकर अपनी चेन पर हाथ रखकर बड़े ही प्यार से कहता है, और वो फार्म हाउस कितने का है? जिस पर प्रियंका उसकी नज़रें और हरकत देखकर कहती है, ज़्यादा का नहीं, बस 600 करोड़ का। जिसे सुनकर कृष्ण जो पहले इतनी बड़ी रकम सुनकर हैरान और सदमे में चला जाता है था, वो अब एक प्यारी सी मुस्कान के साथ कहता है, और इतने सस्ते फार्म हाउस में दस माइनस बीस हजार कमाने वाला इतने सस्ते घर में रह सकता है, है ना? जिस पर प्रियंका उससे नजरें चुरा कर मुंह बनाकर कहती है, अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें लिए एक छोटे से फ्लैट का इंतजार करना ढूंढी। जिस पर कृष्ण उसे देखकर कहता है, अच्छी बात है। फिर प्रियंका उसे देखकर कहती है, वैसे मैंने तुमसे कभी तुम्हारे परिवार के बारे में नहीं पूछा, तुम्हारे घर में कौन कौन है? जिस पर कृष्ण उसे अपने परिवार के बारे में बताने लगता है और वो दोनों ऐसे ही बहुत सारी बातें करते हैं। बातें करने के बाद वो दोनों सोने के लिए चले जाते हैं, जहां बिस्तर में लेटकर कृष्ण प्रियंका से कहता है, मुझे सुबह जल्दी उठा देना, तुम तो जल्दी उठ जाती हो। जिस पर प्रियंका उसे देखकर हाँ कहती है। फिर कृष्ण अपनी आंखें बंद कर लेता है, लेकिन उसे काफ़ी देर बाद भी नींद नहीं आती। वहीं प्रियंका जो अपनी आंखों पर हाथ रख कर लेटी हुई थी, उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो सो चुकी हो। कृष्ण धीरे से प्रियंका के पास जाता है और उसे आराम से अपनी बाहों में लेता है। वो इस बात का पूरा ध्यान रखता है कि उसकी नींद खराब ना हो। कृष्ण कहकर उसकी कमर को पकड़ता है और अपने पैर उसके पैरों के ऊपर डालकर अपनी आंखें बंद कर लेता है। कुछ ही देर में वो गहरी नींद में था। वहीं कृष्ण के सोते ही जैसे ही उसकी सांसें धीमी होती है, प्रियंका के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है और वो भी सो जाती है। सुबह चार बजे प्रियंका जो सुबह जल्दी उठती थी, उसकी आंखें अपने आप ही समय पर खुल जाती है और वो उठकर एक्सरसाइज के लिए जाने ही वाली थी, लेकिन फिर उसे याद आया कि कृष्ण को आज अपने मम्मी पापा को लेने के लिए जाना है और उसे जल्दी उठना है, इसलिए प्रियंका ने कुछ सोचकर कृष्ण को उठाने का फैसला किया। प्रियंका कृष्ण के पास जाकर उसे उठाने लगी। वो कृष्ण को उसके नाम से बुला रही थी, कृष्ण उठो, कृष्ण सुबह हो गई, अब उठो, कृष्ण अब उठ भी जाओ, कृष्ण उठो, अब तक सोओगे, तुम्हें तुम्हारे मम्मी पापा को लेने जाना है। लेकिन कृष्ण जो उठ ही नहीं रहा था, ये देखकर प्रियंका कृष्ण को उठाने के लिए उसे हिलाने लगी, लेकिन कृष्ण उठ ही नहीं रहा था। प्रियंका ने उसकी चादर छीन ली, लेकिन फिर भी नहीं। प्रियंका अब उसके पास आई और उसके कान में बोली, कृष्ण उठो, सुबह हो गई है। प्रियंका कृष्ण को आधे घंटे से उठा रही थी। वहीं इस तरह की आवाज़ सुनकर कृष्ण घबरा गया और उसने चिल्लाने वाले को पकड़कर खींच लिया और वो उसके ऊपर गिर गया। कृष्ण ने प्रियंका को उसकी कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया और प्रियंका अपना संतुलन खोकर सीधा कृष्ण के ऊपर गिर गई। गिरने के डर के कारण प्रियंका की आंखें बंद हो गई। उसके बाद उसके चेहरे पर आ गए जो एक पोनीटेल में बंधे हुए थे। प्रियंका कृष्ण के ऊपर थी और कृष्ण की आंखें भी अब खुल चुकी थी और वो प्रियंका को देख रहा था।
च एटी एट मम्मी पापा आ गए। प्रियंका जो सुबह सुबह कृष्ण को उठा रही थी, लेकिन कृष्ण मानो उठना ही नहीं चाहता था। जब प्रियंका ने उसके कान में चिल्लाया तो कृष्ण ने उसे अपने ऊपर खींच लिया। प्रियंका इस समय कृष्ण के ऊपर भी कृष्ण की आंखें भी अब खुल चुकी थी और वो प्रियंका को देख रहा था। प्रियंका की नज़र भी कृष्ण पर थी। प्रियंका जो कृष्ण की आंखों में खो चुकी थी वो बस उसे देख रही थी। वहीं कृष्ण भी प्रियंका को देख रहा था। कृष्ण अनजाने में ही प्रियंका के पास आने लगा। वो धीरे धीरे उसके करीब आ रहा। कृष्ण की नज़र अब प्रियंका के खूबसूरत और सोफट होठों पर थी, जो हर बार उसे अपने आप को किस करने का इनविटेशन देते थे। कृष्ण को खुद नहीं पता था कि वो क्यों ये कर रहा था। उसकी नज़र, उसका शरीर अब बिना उसकी मर्जी के, बिना उसे पता चले आगे की तरफ बढ़ रहा था। वही प्रियंका जो कृष्ण को देख रही थी वो कृष्ण की आंखों और होठों को देख रही थी। जब वो कृष्ण को अपने पास आते देखती है तो वो उससे दूर होना चाहती थी। वहीं कृष्ण उसके पास आ रहा था, लेकिन शायद उनका फ़ोन उनके इस प्यार से कुछ ज़्यादा ही जलन महसूस कर रहा था, इसलिए वो उन्हें एक दूसरे से अलग करने के लिए बजने लगा। प्रियंका जब फ़ोन की आवाज़ सुनती है तो वो जल्दी से उठ जाती है और कृष्ण को देखकर कहती है, जल्दी उठो और तैयार हो जाओ, तुम्हें तुम्हारे मम्मी पापा को भी लेने जाना है। और ये कहकर वो अपने फ़ोन की तरफ जाती है जो काफ़ी ज़ोर से चिल्ला रहा था और उसे उठाने के लिए कह रहा था। प्रियंका अपना फ़ोन उठाकर देखती है तो ये राज था। प्रियंका जानती थी कि जरूर कोई ज़रूरी बात है, वरना राज उसे इतनी सुबह फ़ोन नहीं करता। प्रियंका फ़ोन उठाकर कृष्ण की तरफ देखती है जो मुंह बनाकर बाथरूम में जा रहा था। उसका चेहरा देखकर प्रियंका समझ गई थी कृष्ण डिसअपॉइंटेड हो गया था अभी जो हो रहा था। प्रियंका जब उसका ऐसा चेहरा देखती है तो उसके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। वो फ़ोन पर कहती है, हेलो राज बोलो। जिस पर राज कहता है, सॉरी बॉस, इतनी सुबह सुबह फ़ोन करने के लिए, आखिर बात ही ऐसी है कि मैं कुछ समझ नहीं पाया। जिस पर प्रियंका उसकी बात की गंभीरता समझकर कहती है, बोलो। जिस पर राज एक गहरी सांस लेकर कहता है, बॉस अभी मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है कि आपके बड़े दादाजी की हालत काफ़ी ज़्यादा गंभीर है, उनका बचना नामुमकिन है और कुछ भी हो सकता है। डॉक्टरों ने कहा दिया है कि वो उन्हें नहीं बचा सकते। जिस पर प्रियंका काफ़ी शांति से कहती है, औक मैं देखती हूँ। और ये कहकर वो अपना फ़ोन काट देती है। प्रियंका कुछ और करती उससे पहले ही उसका फ़ोन फिर से बजता है और इस बार उसके पापा थे। प्रियंका फ़ोन उठाकर कहती है, हेलो पापा। जिस पर उसके पापा काफ़ी परेशान आवाज़ में कहते हैं, तुम्हारे बड़े दादाजी की हालत काफ़ी ज़्यादा गंभीर है, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, सब लोग बस उनकी आखिरी सांसों का इंतजार कर रहे हैं। जिस पर प्रियंका बस हम कहती है। उसकी बात सुनकर उसके पापा कहते हैं, तुम्हें कल यहाँ आना होगा। जिस पर प्रियंका बस ऑफ कहकर फ़ोन कट कर देती है। फिर प्रियंका एक गहरी सांस लेती है और वो मन में कहती है, तूफान आने वाला है। फिर वो बाथरूम के दरवाजे की तरफ देखती है जहां अभी कृष्ण गया था। प्रियंका दरवाजे की तरफ देखकर कहती है, लेकिन इस तूफान में कुछ भी हो जाए तुम्हें कुछ नहीं होगा।
और ये कहकर वो कमरे में बाहर चली जाती है क्योंकि अभी उसे अपने ऑफिस का काम करना था ताकि वो घर जा सके। उसे पता था घर पर जरूर कुछ तो होगा क्योंकि कोई भी बात इतनी आसानी से सिंघानिया फैमिली नहीं निपटा सकती। प्रियंका जब तक काम करती है तब तक कृष्ण भी तैयार हो जाता है। आज वो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा था और अब तक सुबह के छः बज चुके थे। कृष्ण प्रियंका को खोजते हुए स्टडी रूम में जाता है जहां प्रियंका तैयार थी और वो खिड़की से बाहर देखते हुए किसी से बात कर रही थी। प्रियंका का एक हाथ उसके फ़ोन पर और दूसरा उसकी जेब में था। वो काफ़ी ज़्यादा एलिगेंट लग रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। प्रियंका वहां किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी लेकिन वो किसी दूसरी भाषा में कर रही थी जो कृष्ण को समझ नहीं आ रही थी। प्रियंका को अपने सामने की खिड़की जो बंद थी उसमें कृष्ण की परछाई दिख रही थी। प्रियंका कृष्ण को देख रही थी और बात कर रही थी। कृष्ण काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा था और वो था भी। प्रियंका फिर पीछे मुड़ती है और कृष्ण को देखकर कहती है, तो तुम तैयार हो गए? जिस पर कृष्ण हाँ कहता है और फिर वो दोनों ब्रेकफास्ट के लिए जाते हैं। ब्रेकफास्ट के बाद कृष्ण और प्रियंका दोनों एक साथ बाहर आते हैं। कृष्ण बिना कार के जाने लगता है। ये देखकर प्रियंका उससे कहती है, तुम कहाँ जा रहे हो? जिस पर कृष्ण कहता है, मैं बस स्टॉप पर। जो सुनकर प्रियंका उसे अजीब नजरों से देखती है। जिस पर कृष्ण कहता है, अब तुम मुझे ऐसे क्यों देख रही हो जैसे मैंने दुनिया से अलग बात कर दी हो? जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तुम्हें मेरे पास रहते हुए कितना समय हो गया? जिस पर कृष्ण कहता है, छह माइनस सात महीने। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तो क्या तुम्हें ये लगता है कि मैं इतनी गरीब हूँ कि मेरे पास कार नहीं है? जिस पर कृष्ण कहता है, तुम्हें पास तो कार है और किस गधे ने कहा दिया कि तुम गरीब हो, कोई पागल ही तुम्हें गरीब कहेगा। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तो तुम बस स्टॉप पर क्यों जा रहे हो, कार का क्या करना है, उसका इस्तेमाल करो और उसमें जाओ जहां जाना है। जिस पर कृष्ण कहता है, मैं अपने मम्मी पापा को लेने के लिए जा रहा हूँ और तुम मुझे इतनी महंगी कार में जाने को कह रही हो, क्या तुम कल रात की बात भूल गई? कल रात की बात याद आते ही प्रियंका समझ जाती है आखिर क्यों कृष्ण बस स्टॉप पर जाना चाहता है। जिस पर प्रियंका उसे देखकर कहती है, तुम्हें मम्मी पापा जहां आने वाले हैं तुम उससे कुछ दूर उतर जाना। जिस पर कृष्ण कुछ कहने के लिए मुंह खोलने ही वाला था लेकिन फिर प्रियंका उसे देखकर कहती है, अब ज़्यादा बातें मत करो, वैसे तुम्हारे मम्मी पापा रेलवे स्टेशन पर आने वाले हैं। जिस पर कृष्ण हाँ कहता है। तब प्रियंका उसे देखकर कहती है, तुम मेरी कार में बैठ जाओ, मैं वहीं से जाने वाली हूँ, तुम्हें छोड़ दूंगी। जिस पर कृष्ण कुछ कहना चाहता है लेकिन फिर उससे याद आता है कि प्रियंका काफ़ी ज़्यादा व्यस्त रहती है और वो उसे अब ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहता। वो उसके साथ कार में बैठ जाता है। प्रियंका उसे रेलवे स्टेशन के बाहर छोड़ देती है और उसे देखकर कहती है, राज ने तुम्हें पता भेज दिया है, तुम सबको वहां लेकर चले जाना और पहुंचकर मैसेज करना, अगर जगह में कोई परेशानी हुई तो ज़रूर बता देना। जिस पर कृष्ण मुस्कुरा कर हाँ कहता है और वहां से चला जाता है। वहीं कृष्ण के जाने के बाद प्रियंका के चेहरे के सॉफ्ट एंड स्वीट रिएक्शन अचानक से गायब हो जाते हैं और वो फिर से एस्पिरेशन लेस हो जाती है। प्रियंका ड्राइवर को सिंघानिया इंडस्ट्री का कहकर अपने काम में फिर से लग जाती है।
वो खुद को तैयार कर रही थी आने वाले खतरे से, क्योंकि उसे पता है आज उसे अपने पूरे परिवार का फिर से सामना करना है। प्रियंका खुद को फिर से वही कोल्ड हार्ट इमोशनलेस पर्सन में बदल लेती है जिसके अंदर कोई भी भावनाएं जैसे कभी पैदा ना हुई ना कभी होंगी। प्रियंका अपना ज़्यादातर समय ऑफिस में बिताती है और दोपहर को वो अपने बड़े दादा के घर के लिए निकल पड़ती है। इस पूरे समय में प्रियंका के पास बस कृष्ण का एक मैसेज आया है, मम्मी पापा आ गए हैं और उन्हें जगह काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। वहीं प्रियंका काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। च एटी नाइन ब्यूटीफुल फ्लिटे। कृष्ण सुबह सवा छः पर रेलवे स्टेशन पर पहुंचा था जहां उसके मम्मी पापा आने वाले थे। कुछ ही देर में ट्रेन आ गई। कृष्ण काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से सबका इंतजार कर रहा था, तभी उसे एक आवाज़ आई जो उसके पीछे से आ रही थी और ये काफ़ी ज़्यादा जानी पहचानी आवाज़ थी। कृष्ण ने देखा तो वो उसकी बहन माया थी जो उसे आवाज़ लगा रही थी, भैया भैया। कृष्ण उसकी आवाज़ सुनकर उस तरफ जाता है। अभी ट्रेन आई थी इसलिए लोगों की भीड़ उमड़ी हुई थी। कृष्ण ने वहां जाकर सबके पैर छुए व उसके मम्मी पापा और मामा मामी आए थे। कृष्ण उन सबको देखकर काफी ज्यादा खुश थी। कृष्ण की मामी जीवन जी आए थे, उनके साथ उनकी पत्नी मीना आई थी जो कृष्ण को देखकर मुस्कुरा देती है। कृष्ण भी मुस्कुरा देता है। जीवन जी हंसते हुए कहते हैं, बेटा कृष्ण तुम आ गए, हमें तो लगा था तुम आना भूल गए। जिस पर कृष्ण सामान लेते हुए कहता है, मामा जी ऐसे कैसे भूल सकता हूँ, आखिर आप सब मुझे से मिलने ही आ रहे हो हो। फिर कृष्ण आगे चलने लगता है, जिस पर मीना जी कहती है, वैसे कृष्ण हमें कहाँ लेकर जाओगे? जिस पर कृष्ण ने पहले ही इन सब का जवाब सोच रखा था। वो कहता है, मामी जी मुझे कंपनी से एक फ्लैट मिला है, मैं वहीं रह रहा हूँ, आप सब भी वहीं चलो। जिस पर उसकी मामी मुंह बनाकर कहती है, कंपनी के फ्लैट इतने अच्छे नहीं होते और मुझे तो ऐक के बिना नींद ही नहीं आती। फिर वो अपने पति की तरफ देखकर कहती है, सुनिए जी क्यों ना हम यहाँ एक अच्छा सा होटल लेकर रह ले। जिस पर उसके मामा जीवन जी भी कहते हैं, हाँ मैं भी यही सोच रहा था, क्यों बेचारे बच्चे को परेशान करना, और वैसे उस छोटे से फ्लैट में कितने लोग रहेंगे। और ये कहकर वो दोनों वहां से एक टैक्सी लेकर वहां से चले जाते हैं। वहीं कृष्णराज के दिए एड्रेस पर अपने परिवार को लेकर जाता है, जहां जाकर सबकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है क्योंकि उसने फ्लैट की कही थी, लेकिन यहाँ प्रियंका ने उसके लिए एक छोटा सा घर ही ले लिया था जो काफ़ी बड़ा था कृष्ण के परिवार के लिए। कृष्ण वहां जाता है तो एक सिक्योरिटी गार्ड कृष्ण के पास आकर कहता है, सर मैं सुबह से आपका इंतजार कर रहा था, ये आपकी ये चाबी। कृष्ण उस चाबी को लेकर कहता है, धन्यवाद आपका चाबी का ध्यान रखने के लिए। जिस पर वो गार्ड वहां से चला जाता है। वहीं उसके जाने के बाद उसके पापा कृष्ण को देखकर कहते हैं, कृष्ण बेटा ये चाबी उसके पास क्या कर रही थी, ये तो तुम्हें पास होनी चाहिए। जिस पर कृष्ण घर को खोलते हुए कहता है, वो पापा मैं जब ऑफिस में रहता हूँ तो चाबी इन्हीं को लेकर जाता हूँ क्योंकि कभी कभी काम के चक्कर में चाबी गुम हो जाती है और अगर चाबी इनके पास रहती है तो वो आसानी से मिल जाती है। अब ये सब छोड़ो और अंदर चलिए। वहीं उसकी बात सुनकर उसकी मम्मी अपने पति जितेंद्र जी से कहती है, आप भी ना आपसे सवाल कर रहे हो, अब अंदर चलो। और ये कहकर वो सब अंदर जाते हैं। अंदर का घर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और आलिशान था, जिसे देखकर उसके पापा फिर कहते हैं, क्या तेरे ऑफिस में सबको ऐसे ही घर दिए गए हैं?
जिस पर कृष्ण कहता है, हाँ पापा, सबके पास ऐसे ही घर है और इतने महीनों तक कंपनी को मेरा काम पसंद आया था, इसलिए उन्होंने मुझे और भी अच्छा घर दिया। फिर वो बात बदलते हुए कहता है, मम्मी पापा आप लोगों को भूख लग रही होगी, मैं खाना मंगवाता हूँ। जिस पर उसकी मम्मी उसे कहती है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, हम खुद बना लेंगे क्योंकि पैसे खर्च करने। और ये कहकर वो उससे पूछती है, रसोई कहाँ? जिस पर कृष्ण अपनी मम्मी को बैठते हुए कहता है, मम्मी आप लोगों अभी आए हो और आते ही काम बिल्कुल भी नहीं, आप सब यही बैठिए, मैं खाना मंगवाता हूँ और वैसे भी ज़्यादा महंगा नहीं है। और ये कहकर कृष्ण सबके लिए खाना मंगवाता देता है। फिर वो सबको उनके कमरे बताता है। उसके बाद वो अपने फ़ोन से राज को और प्रियंका को एक एंग्री इमोजी भेजता है, जैसे वो उन दोनों से गुस्सा हो। कुछ देर बाद खाना आ जाता है, सब लोग साथ में खाना खाते हैं, सबको खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। फिर कृष्ण सबको आराम करने के लिए कहता है, क्योंकि वो देखकर ही बता सकता था कि सब लोग कुछ ज़्यादा ही थके हुए हैं और वो रात को अच्छे से नहीं सोए। कृष्ण भी अपना कुछ काम करने लगता है। दोपहर को सब लोग उठते हैं। कृष्ण की बहन माया जब उससे पूछती है कि वो ऑफिस नहीं जाएगा, जिस पर कृष्ण कह देता है कि आज उसकी छुट्टी है और वो आज सारा दिन अपने परिवार के साथ बिछाएगा और ये कहकर वो सबके साथ बैठकर बातें करने लगता है। दोपहर में कृष्ण ने पूरे घर को अच्छे से देख लिया था। वहीं दूसरी तरफ प्रियंका जो अपनी कार में बैठी हुई थी और तभी उसके और राज दोनों के फ़ोन पर कृष्ण का इमोजी आता है, जिसे देखकर प्रियंका राज की तरफ देखती है। वहीं राज अपनी नज़रें इधर उधर करता है, लेकिन प्रियंका राज से कुछ नहीं कहती क्योंकि अभी उसके दिमाग में कुछ और चल रहा था। कुछ ही देर में कार एक बड़े आलिशान महल में जाती है, जहां एक गोल्फ ग्राउंड, एक बगीचा और एक ब्यूटीफुल फाउंटेन। प्रियंका की कार अंदर जाती है, जहां पहले से ही बहुत सारी कार खड़ी थी। प्रियंका कार से बाहर आती है, राज अंदर नहीं जाता, वो दरवाजे के पास ही खड़ा हो जाता है, जहां उसी की तरह बहुत सारे पर्सनल असिस्टेंट खड़े थे। प्रियंका पीछे मुड़कर राज से कहती है, फॉलो मी। जिस पर राज बस हाँ में गर्दन हिलाकर प्रियंका के पीछे जाता है। अंदर बहुत सारे लोग थे जो उसी के परिवार से थे। प्रियंका की आंखें सबको देख रही थी, लेकिन वो सामने देखकर चल रही थी। तभी एक लड़की आकर प्रियंका को गले लगाती है। ये उसके बड़े दादा की पोती समीरा सिंघानिया है। वो प्रियंका से बड़ी है। समीरा सत्ताईस साल की है। वो प्रियंका को गले लगाकर कहती है, प्रियंका दादाजी। और ये कहकर वो रोने लगती है। वहीं प्रियंका उसे धीरे से खुद से अलग करती है और आगे चलने लगती है। तभी उसकी एक बुआ प्रियंका को गले लगाकर कहती है, बेटा पापा जी। और ये कहकर वो भी रोने लगती है। प्रियंका उन्हें भी खुद से अलग करती है। फिर वो अपना हाथ उठाकर सबको देखती है और फिर आगे चलने लगती है। अब कोई भी उसके पास नहीं आता। प्रियंका दादाजी के पास जाती है, जहां जाकर वो देखती है उसके दादाजी, उसके पापा और उसके छोटे दादाजी, उनके बेटे, उसके बड़े दादाजी के बेटे, सब लोग वहां खड़े थे। प्रियंका आगे जाती है, उसे कोई नहीं रोकता। उसके बड़े दादाजी उसके दादा से चार साल बड़े थे। उनके बाल सफ़ेद हो चुके थे, लेकिन वो अभी भी सबको देख रहे थे। उनकी कमज़ोर और बंद होती आंखें प्रियंका पर जाती है और वो उसे अपने पास आने का इशारा करते हैं। प्रियंका उनके पास जाती है, जहां वो देखती है कि उसके बड़े दादा काफ़ी ज़्यादा गंभीर थे। वो प्रियंका को देखकर हल्का सा मुस्कुराते हैं। वहीं प्रियंका के चेहरे पर कोई भाव नहीं थे, वो बस उन्हें देख रही थी।
उसके दादाजी प्रियंका को एक चांदी का छोटा सा गिलास देते हैं जिसमें चांदी का चम्मच था। प्रियंका उन्हें देख रही थी। दादाजी उससे कहते हैं, बड़े भाई को ये पीला दो। जिसे सुनकर प्रियंका उन्हें वो पीला देती है। बड़े दादा काफ़ी आराम से उसे पी लेते हैं। फिर प्रियंका के दादाजी उसे लेकर बाहर जाते हैं। प्रियंका अपने दादा के साथ वही दूसरी तरफ बने कमरे में जाती है जहां कुछ लोग ही थे, लेकिन उन्हें देखकर वो भी वहां से चले जाते हैं। प्रियंका अपने दादाजी को देखती है जो उसे देखकर कहते हैं, कृष्ण कहाँ है? जिस पर प्रियंका उन्हें देखकर कहती है, वो अपने परिवार के साथ है, उसका परिवार आया है। जो सुनकर दादाजी एक चैन की सांस लेता है। फिर वो प्रियंका को देखकर कहते हैं, कृष्ण की सिक्योरिटी बढ़ा दो, अपने और भी गार्ड लगा दो, और तुम जब तक ये सब शांत नहीं हो जाता तुम कृष्ण से ना ही मिलो तो अच्छा है और चौकना रहना। जिस पर प्रियंका बस हम कहती है। फिर वो अपने दादाजी की तरफ देखकर कहती है, क्या फिर से वो सब कुछ वापस होगा? जिस पर दादाजी कहते हैं, जब मेरे पिताजी की मृत्यु हुई थी तब भी ये तूफान आया था और शायद इस बार भी तख्ता पलट होगा, मुझे दिख रहा है सब लोग तैयार हैं, तुम्हारे भाइयों की सिक्योरिटी भी बढ़ा दो, किसी को कोई मौका नहीं मिला चाहिए। फिर वो प्रियंका के हाथ को पकड़ कर कहते हैं, खुद से ज़्यादा किसी पर भरोसा मत करो और जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं, सच को भी परीक्षा देनी पड़ती है और खुशियाँ कीमत मांगती है लेकिन दुख बिना किसी कीमत नहीं मिलता, वो फ्री में आता है। तुम्हारी पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ है अपनों को बचाना। जिस पर प्रियंका अपने दादाजी को देख कर कहती है, आप चिंता मत कीजिए, कुछ नहीं होगा, सब कुछ सही है और मैं हूं ना। तभी वहां उसके पापा आते हैं और वो अपने पापा को देख कर कहते हैं, पापा आप ऐसे ही परेशान हो रहे हो, कुछ नहीं होगा, माहौल बिल्कुल शांत है, सब लोग शांत है, कोई कुछ नहीं कह रहा और ना ही कर रहा। जिस पर प्रियंका और उसे दादा एक साथ कहते हैं, ज़्यादा शांति मौत की निशानी होती है और मौत आने से पहले हमेशा अपनी शांति भेजती है। वहीं उनकी बात सुनकर उसके पापा कहते हैं, मैं समझता हूँ कि सतर्क रहना जरूरी है लेकिन कुछ भी गलत नहीं है। जिस पर प्रियंका के दादाजी कहते हैं, पिछली बार इस तूफान ने कई परिवार को तबाह कर दिया, कुछ को मौत की नींद सुला दी और कुछ का नामो निशान मिटा दिया। जिस पर प्रियंका के पापा कहते हैं, ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो मैं और भी ज़्यादा ध्यान रखूंगा। और ये कहकर वो वहां से चले जाते हैं। वहीं प्रियंका अपने दादाजी को देखकर कहती है, दादाजी आप चिंता मत कीजिए, मैं अतीत को दोहराने नहीं दूंगी। और ये कहकर वो वहां से चली जाती है। वहीं दादाजी प्रियंका की तरफ देखकर कहते हैं, मैं भी नहीं चाहता कि अतीत फिर से खुद को दोहराए, अगर फिर से ऐसा हुआ तो पता नहीं इस बार क्या होगा। और ये कहकर वो भी वहां से चले जाते हैं। वहीं प्रियंका जब बाहर आती है तब वो राज से मिलती है जो शायद उसी का इंतजार कर रहा था। प्रियंका राज के पास जाती है तो राज प्रियंका के पास आकर कहता है, बॉस जैसा आपने कहा था वैसा ही हो रहा है, बॉस सिचुएशन खराब हो रही है, सिंघानिया इंडस्ट्री में बहुत सारे शेयर होल्डर्स आपस में एक दूसरे को गिरा रहे हैं। जिस पर प्रियंका कुछ नहीं कहती और वो अपने फ़ोन से कृष्ण को एक मैसेज कर देती है, मुझे कुछ ज़रूरी काम है इसलिए मैं घर नहीं आऊँगी, तुम चाहो तो अपने परिवार के साथ रह सकते हो। फिर वो रात को देखकर कहती है, कृष्ण की सिक्योरिटी में मेरे सबसे बेहतरीन गार्ड्स लगा दो, मुझे उसके पल पर की खबर चाहिए।
और ये कहकर वो वहाँ से अंदर की तरफ जाती है जहाँ उसके परिवार वाले थे और उन सब की नज़रें प्रियंका पर थी। प्रियंका मन में कहती है, अब होगी ताकत और तख्त की लड़ाई। च नाइन्टी मम्मी की पसंद की बहू। कृष्ण अभी अपने फ्लैट में अपनी फैमिली के साथ था। दोपहर के दो बज रहे थे, सब लोग बैठकर एक दूसरे से बात कर रहे थे। कृष्ण काफ़ी ज़्यादा खुश था, उसकी आंखें में एक अलग ही खुशी थी। कृष्ण के पापा उसके पूछते हैं, वैसे कृष्ण बेटा तुमने बताया नहीं तुम किस कंपनी में काम करते हो और वो कहाँ है? जो सुनकर कृष्ण थोड़ा घबरा जाता है क्योंकि वो यहाँ किसी भी कंपनी में काम नहीं करता, लेकिन फिर भी वो अटकते हुए कहता है, वो पापा में अह में वो में। वहीं उसे ऐसे देखकर उसके पापा थोड़ा गुस्सा होकर कहते हैं, क्या तुम बकरी हो? जिस पर कृष्ण कहता है, नहीं बिल्कुल नहीं, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? जिस पर उसके पापा कहते हैं, तो फिर तुम कब से मैं वो मैं कह रहे हो जैसे कोई बकरी? जिस पर माया हंसते हुए कहती है, पापा भाई बकरी कैसे हो सकते हैं, वो तो बकरा है ना आप भी ना पापा। जो सुनकर कृष्ण अपनी बहन को देखकर चिढ़ते हुए कहता है, तुम हो बकरियाएं बड़ी, मुझे बकरा कहने वाली कभी अपनी शक्ल आईने में देखी है, बिल्कुल बकरी लगती है। फिर वो अपनी मम्मी को देखकर कहता है, मम्मी आज ना खाने में इसी बकरी को बनाएंगे। जो सुनकर माया भी तिलमिलाकर कहती है, वाह बड़े आए मुझे पकाने वाले, वैसे भी बलि हमेशा बकरे के चढ़ती है और आप हो ना बकरे कहीं के। और रही शक्ल की बात तो शक्ल से कुछ नहीं होता, इंसान में अक्ल होनी चाहिए। जिस पर कृष्ण उसे चिढ़ाते हुए कहता है, तो तुम मानती हो कि तुम्हारे पास शक्ल नहीं है? और ये कहकर वो हंसने लगता है। वहीं माया उठकर उसे मारने के लिए भागती है। वो दोनों ऐसे ही एक दूसरे से लड़ने लगते हैं, जिस पर माया कृष्ण के बाल खींचते हुए कहती है, मामा जी सही कह रहे थे, आप ना शहर में आकर बिगड़ गए हो, आपको ना जल्दी से एक लड़की के साथ बांध देना चाहिए। जिस पर कृष्ण भी उसकी चोटी पकड़कर कहता है, मुझे से पहले तो तुझे बांध देना चाहिए, वैसे भी तुझसे शादी करेगा कौन, ना अक्ल है ना शक्ल आए बड़ी। वहीं उन्हें ऐसे देखकर उनकी मम्मी उन्हें डांटते हुए कहती है, तुम दोनों बस करो, अब कब से लड़ रहे हो, बड़े हो गए हो लेकिन हरकतें बच्चों वाली है। और दोनों डांट सुनकर एक दूसरे से अलग होते हैं। फिर एक दूसरे को मुंह बनाकर जीभ दिखाकर वापस अपनी जगह पर बैठ जाते हैं। फिर कृष्ण अपनी मम्मी से कहता है, मम्मी क्या मामा जी ने फिर से मेरे रिश्ते की बात की है? जिस पर उसकी मम्मी उसे देखकर कहती है, हाँ उसे तब तक चैन नहीं मिलेगा जब तक तुम्हारी शादी ना हो जाए। जिस पर उसके पापा कहते हैं, वैसे भी उसे तो बस बिचौलिया बनकर हमसे पैसे लेने हैं तेरी शादी कराने के। जिस पर उसकी मम्मी कहती है, वैसे भी वो चाहे कितना भी जोर लगा ले, जब तक मुझे मेरे पसंद की बहू नहीं मिलेगी मैं शादी के लिए हाँ नहीं कहूँगी, आखिर मेरे बेटे की जिंदगी का सवाल है, माँ हूँ उसकी। वहीं कृष्ण जो ये सब सुन रहा था, अचानक उसके दिमाग में एक ख्याल आता है और वो अपनी मम्मी से पूछता है, मम्मी वो मैं पूछ रहा था वैसे नहीं बस ऐसे ही। जिस पर उसकी मम्मी कहती है, कुछ वैसे इतना अटक क्यों रहा है? जिस पर कृष्ण कहता है, वैसे मम्मी आपको कैसी लड़की पसंद है, मेरे मतलब आपकी बहू कैसी होनी चाहिए?
और ये कहकर कृष्ण अपने मन में एक लिस्ट बनाने लगता है ताकि वो उसे प्रियंका से कंपेयर कर सके। उसकी मम्मी उसकी बात सुनकर कहती है, तो तुम ये जानना चाहते हो कि मुझे कैसी बहू चाहिए? और सब लोग उसे काफ़ी उत्सुक होकर देखने लगते हैं। उसकी मम्मी कहना शुरू करती है, मेरी बहू लाखों में एक होनी चाहिए, मेरी बहू चांद का टुकड़ा होना चाहिए, कोई एक बार देखे तो बस देखता रह जाए, एक शब्द कहूँ तो मिस वर्ल्ड होनी चाहिए, ज़्यादा पैसे नहीं होनी चाहिए, बस अच्छे संस्कार होने चाहिए, गुस्से और अपने ऊपर अच्छा काबू होना चाहिए, बड़ों की इजाजत करने वाली, संस्कारी सभ्य परिवार की खाना बनाने में निपुण होनी चाहिए, सभी रस्मों का सम्मान करने वाली, मेरे बेटे मतलब अपने पति को भगवान माने, वही पति की आज्ञा जिसके लिए आदेश हो ऐसी होनी चाहिए, मुझे माँ की तरफ समझे और मेरे परिवार और रिश्तेदारों का मान सम्मान करने वाली, किसी से भी ऊंची आवाज में बात न करने वाली, और सबसे जरूरी मेरे बेटे से बहुत सारा प्यार करने वाली, उसे हमेशा खुश रखने वाली। अपनी मम्मी की लिस्ट सुनकर कृष्ण मन में कहता है, प्रियंका तो कहीं भी फिट नहीं हो रही, मुझे तो ये भी नहीं पता कि उसे खाना बनाना आता है या नहीं, मैं बाद में उससे पूछूंगा कि वो कितनी चीज़ें जानती है। फिर कृष्ण की मम्मी उसके चेहरे को अपने हाथ में लेकर कहती है, बेटा तुम यहाँ अकेले रहते हो, हमें तुम पर भरोसा है, लेकिन ये शहर है, यहाँ संभल कर रहना पड़ता है, बेटा कुछ भी ऐसा मत करना जिससे हमारे परिवार का सर झुके। जिस पर कृष्ण बस मुस्कुरा कर कहता है, मम्मी आप चिंता मत कीजिए, आपका बेटा कुछ गलत नहीं करेगा, मेरे लिए आप सब सबसे ज़्यादा जरूरी है। तीस प्रतिशत जो सुनकर सबके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। फिर उसकी मम्मी कहती है, वैसे तुम्हारे मामा जी ये शहर घूमने जाने वाले हैं। जिस पर माया भी कहती है, और वो भी अकेले। और वो ये काफ़ी ज़्यादा उदास होकर कहती है। जिस पर कृष्ण कहता है, अगर आप सब चाहे तो मैं आप सबको ये पूरा शहर घुमा सकता हूँ। जिस पर उसके पापा कहते हैं, नहीं बेटा तुम्हारी पढ़ाई और काम भी तो है। जिस पर कृष्ण कहता है, कोई बात नहीं, मैं मैसेज कर दूंगा कि मुझे कुछ दिन की छुट्टी चाहिए, और रही कॉलेज की तो कुछ दिनों तक कॉलेज की छुट्टी है। जिस पर उसके पापा कहते हैं, और वो क्यों भला? जिस पर कृष्ण कहता है, पापा कॉलेज में एक डांस कंपटीशन है इसलिए छुट्टी है, मैं आप सबको तब तक ये शहर घुमा सकता हूँ। जिस पर सब लोग उसकी बात मान जाते हैं। फिर वो सब आपस में और भी बातें करते हैं। एज अ स्टोरी सा भी अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, कोई कामी लगे तो बताना जरूर। एंड प्यारा लिसनर्स, कभी तो आप अपना ओपिनियन शेयर कर दिया करो, अच्छा लगता है यार कमेंट देख के। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।